ऐसा क्या नया आया कि हमने BIOTECHNOLOGY को यूज करा मेडिसिन्स में, एग्रीकल्चर में, मतलब हम लोग जहां जहां यूज कर सकते थे, जहां जहां सोच सकते थे, हमने वहां वहां बायोटेक यूज किया है। हेलो बच्चों, welcome to संकल्प भारत। मेरा नाम है भारती और मैं आपकी ज़ूलॉजी एजुकेटर हूँ। हम लोग परिवर्तन कर रहे थे, है ना। परिवर्तन में हम लोगों ने एक ही आ, अभी तक मेरे साथ आपने ज़ूलॉजी का एक ही चैप्टर किया है, that is biotechnology principle and its processes. आज मैं आई हूँ आपके नेक्स्ट चैप्टर के साथ, that is biotechnology and its application. और उस दिन मैंने आपको बहुत क्लियरली एक चीज़ कही थी कि मेरे प्यारे से बच्चों, आप लोग बायोटेक प्रिंसिपल अच्छे से समझ लो ताकि एप्लीकेशन में कोई प्रॉब्लम ना आए, है ना, क्योंकि वो हमारा बेस था और हम लोग अब उस बेस को अप्लाई करने वाले हैं। तो जब तक हमारा बेस ही क्लियर नहीं है तो एप्लीकेशंस तो नहीं आएंगी। इसलिए I hope आप लोगों ने उस चैप्टर को अच्छे से समझा होगा, है ना। और अगर कुछ चीज़ें समझ नहीं आई हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में बता दिया करो और मैं वहाँ पर्सनली आपको रिप्लाई करूँगी, गॉड प्रॉमिस, ठीक है। तो आज हम लोग करने वाले हैं अपने परिवर्तन का दूसरा chapter, that is biotechnology and its applications, ठीक है। अब यार फर्दर इस चैप्टर पे जाने से पहले आप लोगों के लिए मैंने उस दिन बताया था बड़ा कुछ खास आया है, है ना, बड़ा कुछ खास हम लोग प्लान कर रहे हैं, तो उस खास के बारे में आप लोग आपको बता देती हूँ। देखो यार, एक हमारा बैच आया है R and R revisions and rankers batch, rankers है ना, रिवीजन और रैंकर्स बैच। अब इस बैच में बेसिकली आप लोगों को क्या मिलेंगी, बहुत सारी रिविजन सीरीज मिलेंगी, है ना। बहुत ज़्यादा मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को रिवाइज कराया जाएगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब कुछ कवर कराया जाएगा। संकल्प भारत के ऐप पे ये क्लास होने वाली है, ये ध्यान रखना। और ये सारे neet एस्पिरेंट्स के लिए सबसे बड़ी चीज क्या है, ये मुफ्त है, this is free, ठीक है। अब this is free on our Sankalp Bharat app. इससे ज्यादा आप लोग को क्या चाहिए, सारे चैप्टर, सारा सब्जेक्ट, सब कुछ रिवाइज कराया जाएगा, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन प्रैक्टिस कराई जाएगी, ठीक है। अब इतना ही नहीं था, इतना ही नहीं था, इससे ज्यादा, इसके अलावा भी आपके लिए कुछ लेके आए हैं। क्या लेके आई हूं, देखो, S B infinity free for all. अब ये मैडम बैच क्या है, देखो मेरे प्यारे चुन्नू मुन्नू, अगर आप हमारे ऐप पे जाते हो, आप ये एस बी इन्फिनिटी वाला बैच लेते हो, उधर कोड यूज करो सिलेक्शन, सिलेक्शन कोड करने से आप क्या कर पाओगे, आपको क्या मिल पाएगा। जितने भी बैचेस अब तक हमारे ऐप पर हुए हैं, कौन कौन से बैचेस हुए हैं, जो हमें फॉलो करता है उसे पता है, हमारे हुए हैं न्यूट्रॉन neet हुआ है, 2.0, 3.0, crash course, S B N B T S, A I T S, R N Rs, जिसका जो अभी आपको बताया जस्ट अभी थोड़ी देर पहले, ये सारी चीजें आपको फ्री मिलेंगी। कहाँ पर? एसबी इन्फिनिटी में एनरोल करने पर, ठीक है। तो यार आपके लिए हम लोग जो कर सकते थे, जो भी कर सकते थे, हम वो कर रहे हैं। हमारा बस संकल्प ये है कि आपका सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। हम आपको पाथ दिखा रहे हैं, हम आपके लिए सारी चीज प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। आपको बस क्या करना है, आपको बस अब मेहनत करनी है, है ना। एक महीना इतना जोरों शोरों से मेहनत कर दो कि मतलब मजा आ जाए, है ना, इतना मजा आ जाए कि तुम भी सोचो कि यार मतलब कुछ तो कर दिखाया मैंने, है ना। तो यार इतनी ज्यादा मेहनत कर दो इस टाइम पे, ठीक है, कि यार एकदम मजा आ जाए। और ये सब कुछ आपके लिए दे रहे हैं, सब कुछ आपके लिए दे रहे हैं, ठीक है। और इस, इस एक महीने मेहनत कर लोगे ना यार तुम लोग, इस एक महीने अगर आप लोग मेहनत कर लोगे तो मैं कह रही हूँ कि तुम्हें कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। अगर इस एक महीने आप मेहनत कर लोगे, मतलब साल भर मेहनत करी हो लेकिन इस एक महीने एकदम छोड़ दो तो यार तो सब कुछ डूब गया ये समझ जाओ, ठीक है। लेकिन अगर साल भर भी मेहनत करी है और ये एक महीना भी बिल्कुल टॉप लेवल की मेहनत कर दी तो सब कुछ तुम्हारा है, ठीक है। क्लियर है? तो यार अब ये सब तो हो गया, क्या फ्री मिल रहा है वो तो आपको पता ही है। अब यार अपना परिवर्तन स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। हमारा जो दूसरा चैप्टर साथ में होने वाला है that is biotechnology and its applications. तो यार ये बेसिकली ये चैप्टर है, कुछ पार्ट्स में डिवाइडेड है, ठीक है। एप्लीकेशंस हम लोग एग्रीकल्चर में पढ़ेंगे, मेडिसिन में पढ़ेंगे, ट्रांसजेनिक एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे और कुछ एथिकल इश्यूज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है? तो यार स्टार्ट कर देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं with biotechnology principle and its application, ठीक है। यार देखो एप्लीकेशन अगर हम लोग बात करें BIOTECHNOLOGY की तो बहुत सारे फील्ड में इसकी एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगी। जैसे कि जैसे कि मैडम फार्मेसी में आपको देखने को मिल जाएगी बच्चों, ठीक है। आपको एग्रीकल्चर तो मैंने आपको बताया ही है, मेडिसिन में आपको देखने को मिल जाएगी, थेरापेटिक्स में आपको देखने को मिल जाएगी, डायग्नोसिस में आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है, फूड साइंस में आपको देखने को मिल जाएगी, यानी कि सुपर फूड बना देना, इन सब में आपको BIOTECHNOLOGY की एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी। इनफैक्ट एनर्जी प्रोडक्शन में भी आपको ये BIOTECHNOLOGY देखने को मिल जाएगी। तो यार देखो दवाइयां तो पहले भी बन रही थी, है ना, दवाइयां तो पहले ही बन रही, बनती थी, जो ऐसे करके एक पेपर में फोल्ड करके दे देते थे, ये आज की पुड़िया है, ये कल की पुड़िया है। पता है तुम लोग को ये सब होता था, हैं? तुम तो अभी हाई फाई डॉक्टरों के पास जा रहे हो, अब तुम खुद हाई फाई डॉक्टर बनोगे। लेकिन पहले ऐसा होता था कि हर एक डोज की एक पुड़िया बना के दे देते। तो दवाइयां तो पहले भी बन रही थी यार, दवाइयां आज भी बन रही है। तो ये BIOTECHNOLOGY को बीच में लाने का मुद्दा कैसे शुरू हुआ, क्यों शुरू हुआ? तो ये जो चैप्टर है हम लोग इसी बारे में बात करने वाले हैं कि क्या ऐसा चेंज हुआ है, है ना। हम लोग यही बात करने वाले हैं कि क्या ऐसा चेंज हुआ बायोटेक के वजह से, ऐसी क्या नई प्रोबेबिलिटी प्रोबेबिलिटीज आई, ऐसा क्या नया आया कि हमने BIOTECHNOLOGY को यूज करा मेडिसिन्स में, एग्रीकल्चर में, मतलब हम लोग जहां जहां यूज कर सकते थे, जहां जहां सोच सकते थे, हमने वहां वहां बायोटेक यूज किया है। ऐसा क्या इंपॉर्टेंस लेके आए हम लोग, है ना। दवाइयां पहले ही बन रही थी, लेकिन सोचो पहले जो दवाइयां बन रही थी वो किसी ऑर्गेनिज्म की, किसी ऑर्गेनिज्म से मेरा मतलब है कोई लोअर ऑर्गेनिज्म की, उनकी नेचुरल कैपेबिलिटीज को यूज करके हम लोग दवाइयां बना दे रहे थे। हायर ऑर्गेनिज्म को हम लोग यूज ही नहीं कर रहे थे, उनसे कुछ मिल ही नहीं पा रहा था, ठीक है। तो ये सबको चेंज करने के लिए कौन आया? ये सबको चेंज करने के लिए आई आपकी जीन क्लोनिंग। क्या आई बच्चों? यहां पर आई आपकी जीन क्लोनिंग, ठीक है। अब जीन क्लोनिंग क्या है? क्लोन मतलब पता है ना, रमेश सुरेश, है ना, सीता गीता, बिल्कुल सेम सेम, बिल्कुल सेम सेम, है ना। तो यार यहां पर जीन क्लोनिंग ने एक रास्ता खोला कि हम लोग हायर ऑर्गेनिज्म में भी का यूज करके हम लोग कुछ ना कुछ बना सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट हमें मिल सकता है उनसे। अब हम लोगों ने जीन क्लोनिंग का मतलब है जब हम लोग एक जीन के बहुत सारे रेप्लिकास बना रहे हैं तो उस फैक्टर को हम लोग बोलेंगे जीन क्लोनिंग, ठीक है। तो मतलब मान लो, मान लो, है ना, मान लो किसी एक पर्टिकुलर हायर ऑर्गेनिज्म में कोई बढ़िया अच्छा सा प्रोटीन बनता हो, है ना, और उस प्रोटीन की डेफिशिएंसी तुम में हो, मुझ में हो, मतलब सारे ह्यूमंस में हो, तो ऐसा तो हो सकता है ना कि उस वाले हायर ऑर्गेनिज्म से हम प्रोटीन निकाल के, ठीक है, हमारे अंदर डाल सके, हमारी कमी को पूरा करा जा सके, है ना। ऐसा तो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है, सब हो सकता है, ठीक है। तो यार ये चीज करने के लिए हमारे पास क्या है, अब पूरी आर डीएनए टेक्नोलॉजी हम पढ़ लिए हैं कि यार उधर से जीन लिया जो उस प्रोटीन को कोड करता था, बस में बिठाया, बस यानी कि वेक्टर, वेक्टर में बिठाया, होस्ट में डाला, और फिर हमें जो चाहिए था वो हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज की पॉसिबिलिटीज कौन कर रहा है? ये सारी चीज की पॉसिबिलिटीज कर रहा है आपका BIOTECHNOLOGY. कौन कर रहा है? आपका BIOTECHNOLOGY कर रहा है, ठीक है। हेल्प किसने करी, चेंज किसने करा? यार जीन क्लोनिंग जब से आया तो पता लगा कि यार ये सारी चीजें भी हो सकती हैं, ठीक है। अब यार देखो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर हम लोग पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग करने वाले हैं एप्लीकेशंस इन एग्रीकल्चर। कहा क्या करने वाले हैं हम लोग? सबसे पहले करने वाले हैं बच्चों एप्लीकेशन, एप्लीकेशन इन एग्रीकल्चर, ठीक है, सबसे पहले हम लोग ये करने वाले हैं। पहले हम लोग पढ़ेंगे एग्रीकल्चर में हम लोगों ने क्या यूज किया, क्यों यूज किया, सबसे बड़ी बात क्यों यूज किया, ठीक है। तो ये सब हम लोग कहाँ करने वाले हैं, gene, uh, sorry applications in agriculture में करने वाले हैं। अब मेरी बात सुनो, अब मेरी बात सुनो तो कि यार मतलब हमारा जो देश है, हमारे देश में सबसे ज्यादा एग्रीकल्चर होता है, है ना। हमारे देश का मैक्सिमम जो पार्ट है, मैक्सिमम जो पोर्शन है वो एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। एग्रीकल्चर इतना हो रहा है, ठीक है। तो मतलब ऐसे क्या जरूरत आन पड़ी कि हम लोग BIOTECHNOLOGY का इसमें भी यूज करने लगे। देखो धीरे धीरे मतलब बाय the time क्या हो रहा था, पॉपुलेशन बढ़ रही थी, है ना, पॉपुलेशन बढ़ रही थी, क्या हो रहा था, पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही थी। अब बच्चों जब पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है तो खाने की नीड भी उतनी ही बढ़ेगी, लेकिन उतना खाना आ नहीं रहा था। अब उतना खाना नहीं आ रहा था, यानी कि पॉपुलेशन के साथ साथ स्कैरसिटी भी बढ़ रही थी। क्या बढ़ रही थी? पॉपुलेशन के साथ साथ स्कैरसिटी भी बढ़ रही थी। यार ठीक है यार, स्कैरसिटी भी बढ़ रही थी। अब स्कैरसिटी बढ़ेगी यानी कि फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, लोग मरेंगे। अब हम लोग लोगों को तो नहीं मार सकते हैं, कुछ तो करना पड़ेगा, कुछ तो करना पड़ेगा, पड़ेगा ना, कुछ तो करना पड़ेगा, ठीक है। तो उस स्कैरसिटी की प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए, ध्यान से सुनना, उस स्कैरसिटी की प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए, उसको दूर करने के लिए हम लोग लेके आए BIOTECHNOLOGY. क्या लेके आए? एग्रीकल्चर में हम लोग ले आए BIOTECHNOLOGY. फिर क्या आया? फिर आया आपका BIOTECHNOLOGY इन एग्रीकल्चर, ठीक है। फिर हमारा आया क्या, BIOTECHNOLOGY इन एग्रीकल्चर। अब बायोटेक आने से पहले ना, बायोटेक आने से पहले हम लोगों ने और भी बहुत सारी चीजें यूज, मतलब ऐसे जांच पड़ताल हमने कर ली थी, हमने बहुत सारे मेथड्स यूज कर लिए थे, ये करके देख लेते हैं, वो करके देख लेते हैं, ये करके देख लेते हैं। उनमें से कुछ मेथड्स कौन-कौन से हैं, उनमें से कुछ मेथड्स हैं। देखो हमने ना क्या यूज कर लिया, हमने केमिकल प्रोडक्ट्स यूज करना शुरू कर दिए, हमने केमिकल प्रोडक्ट्स यूज करना शुरू कर दिए, हमने पेस्टिसाइड्स यूज कर लिए, हमने इंसेक्टिसाइड्स यूज कर लिए, है ना। इसके अलावा हम लोगों ने फर्टा-, फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर्स यूज कर लिए, जिससे हम लोग क्या कर सके और ज्यादा सॉइल को फर्टाइल बना सके। हम लोगों ने ग्रोथ एजेंट्स यूज कर लिए, सिंथेटिक हार्मोन्स का यूज कर लिया, हमने सब यूज करके देख लिया। लेकिन तब भी क्या हो रहा था, ज्यादा इंसेक्टिसाइड यूज कर रहे थे तो प्लांट की, उस फ्रूट की, वेजिटेबल की, जो भी हम लोग ग्रो कर रहे हैं उसकी क्वालिटी में कमी आ रही थी, है ना। इतना केमिकल यूज करोगे तो भैया तुम खा क्या रहे हो, केमिकल या सब्जी, है ना। तो सब्जी खानी है, केमिकल नहीं, यार ये दिक्कत आ रही थी, ठीक है।
चलो मान लिया ये दिक्कत आ रही थी। दूसरी चीज हमने सोचा यार इतना केमिकल यूज हो रहा है, इतना केमिकल यूज हो रहा है, तो अब हम लोग क्या करते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं। आज अभी आजकल बड़ी चल रही है, बड़ी ट्रेंड में है ऑर्गेनिक फार्मिंग। क्यों ट्रेंड में है? महंगे महंगे खाना और अच्छा खाना, है ना। लेकिन क्या वो महंगा खाना हमारे देश का हर एक इंसान मतलब अफोर्ड कर सकता है? नहीं कर सकता, है ना। पॉसिबल ही नहीं है कि अफोर्ड कर ले भैया, है ना। क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग में मैन्योर लग रहा था, कुछ भी आर्टिफिशियल यूज नहीं कर रहा था, कुछ भी आर्टिफिशियल यूज नहीं हो रहा था, मैन्योर यूज हो रहा था, बायो फर्टिलाइजर्स यूज हो रहे थे, और ये सारी चीजें क्या हो रही थी, यूटिलाइज हो रही थी, ठीक है। अब जब ये सारी चीजें यूटिलाइज हो रही थी बच्चों, इसका मतलब ये है कि ये क्रॉप प्रोडक्शन तो इंक्रीज कर रहा था, है ना, क्रॉप प्रोडक्शन तो बेशक इंक्रीज हो रहा था, लेकिन आप खुद सोचो, आप खुद सोचो कि इतना इंक्रीज हो रहा था, सब कुछ इंक्रीज हो रहा था, ठीक है, लेकिन लेकिन अफोर्डेबल रेट्स नहीं थे। क्या था? अफोर्डेबल रेट्स नहीं थे, ठीक है। नेचर के साथ भी हार्मनी थी, हम लोग किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे थे ऑर्गेनिक फार्मिंग के थ्रू, है ना। बायो फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं और हम लोग मैन्योर यूज कर रहे हैं, बायो पेस्टिसाइड यूज कर रहे हैं, लेकिन यार ये सब कुछ बड़ा महंगा था, हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, कोई खाने वाला अफोर्ड नहीं कर सकता, कोई उगाने वाला अफोर्ड नहीं कर सकता, ठीक है, तो दिक्कत आ रही थी। तीसरी चीज फिर हमने क्या शुरू करी, तीसरे पॉइंट पे आए हमारे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, ठीक है। तो सबसे पहला, सबसे पहली चीज क्या आई, सबसे पहली चीज आई एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर। क्या आया? सबसे पहली चीज आई एग्रो केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर, ठीक है, जिसमें हमने क्या यूज करा, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड, फर्टिलाइजर, पता नहीं क्या क्या यूज कर लिया, ठीक है। फिर क्या आया, फिर आया यार ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है। फिर क्या आई, फिर आई ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है भैया। ऑर्गेनिक फार्मिंग में हमने bio fertiliser, bio pesticide, manure सब कुछ यूज कर लिया, क्रॉप प्रोडक्शन इंक्रीज हुई, लेकिन अफोर्डेबल नहीं थी, ठीक है। तीसरी चीज आई, अब अब बोला, अब बायोटेक, अब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स नहीं, अब बायोटेक ने बोला कि यार इन सबसे तो कुछ नहीं होने का, है ना, मुझे ही मैदान में उतरना पड़ेगा तभी कुछ हो पाएगा, वरना कुछ नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये चीज हुई। तो देखो क्या हुआ, फिर क्या आया, फिर आए हमारे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स। अब आप खुद देखो, है ना, अब आप खुद देखो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का मतलब क्या है, है ना, कि यार उनके जीन्स में हमने कुछ ऐसी मॉडिफिकेशन करी जिससे क्रॉप यील्ड बढ़ी, है ना, जिससे पेस्टिसाइड्स को आ, क्या कह सकते हैं, झेलने का और उनको बर्दाश्त करने की क्षमता बढ़ गई, है ना, और पेस्ट को बर्दाश्त करने की क्षमता बढ़ गई। तो ये सारी चीज हुई जब हम लोगों ने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स में कुछ जेनेटिक्स चेंजेस करी, कुछ अच्छे कैरेक्टर्स को थोड़ा और डेवलप करा, कुछ बुरे कैरेक्टर्स को उधर से हटा दिया। तो ये सब कुछ हमने कहाँ करा, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स में, ठीक है। अब ये सब हमें रियलाइज कब हुआ कि यार इतनी दिक्कतें हैं, तो बेसिकली हम लोग यहां पर पढ़ते हैं एक चीज that is green revolution. क्या पढ़ते हैं? ग्रीन रेवोल्यूशन पढ़ते हैं हम लोग, है ना। क्या पढ़ते हैं? ग्रीन रेवोल्यूशन पढ़ते हैं। तो बेसिकली एक आदमी था, एक एक बड़े अच्छे आदमी थे जिनका था, जिनका नाम क्या था, नॉर्मन ई बोरलॉग। क्या नाम था? नॉर्मन ई बोरलॉग। इनको क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन। क्या बोला जाता है? फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, ठीक है। तो यार ग्रीन रेवोल्यूशन था क्या? सबसे बेसिकली जो हमारा ग्रीन रेवोल्यूशन था ना बच्चों, वो बेसिकली क्या था, देखो एक टाइम आया, एक टाइम आया जिस टाइम पे ग्रीन रेवोल्यूशन के वजह से क्रॉप प्रोडक्शन ट्रिपल हो गया। और बहुत बार पूछा गया है ये स्टेटमेंट, है ना, कितनी हुई? ट्रिपल हो गई आपकी क्रॉप प्रोडक्शन, ठीक है, कितनी हो गई? ट्रिपल हो गई आपकी क्रॉप प्रोडक्शन। अब ये जो क्रॉप प्रोडक्शन थी, है ना, ये जो क्रॉप प्रोडक्शन थी ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से ट्रिपल तो हुई, ट्रिपलिंग ऑफ फूड प्रोडक्शन हुई, लेकिन फिर भी क्या हुआ बच्चों, फिर भी वो इतनी इनफ नहीं हो पाई कि आपका स्कैरसिटी जैसी प्रॉब्लम को बिल्कुल जड़ से हटा सके। फिर भी वो इतनी इनफ नहीं हो पाई कि वो आपकी स्कैरसिटी जैसी प्रॉब्लम्स को जड़ से हटा सके, ठीक है। तो तब आपका क्या हुआ, पहले तो ये लिख लो, इसने क्या किया ग्रीन रेवोल्यूशन ने, ग्रीन रेवोल्यूशन ने क्या किया, ट्रिपल्ड फूड प्रोडक्शन, ठीक है, ट्रिपल्ड फूड प्रोडक्शन किसने किया, आपके ग्रीन रेवोल्यूशन में। अब ग्रीन रेवोल्यूशन को क्या किया, मतलब ऐसा क्या किया था हमने ग्रीन रेवोल्यूशन में जो इतनी ज्यादा प्रोडक्शन हो गई। देखो हम लोगों ने बहुत अच्छे आ, पेस्टिसाइड यूज करे, एग्रोकेमिकल्स का यूज करा, better management techniques, better management practices शुरू करी, ठीक है। तो यार इस वजह से आपका क्रॉप क्वालिटी भी इंक्रीज हुई, क्रॉप वेराइटी भी इंक्रीज हुई, फूड की क्वालिटी इंक्रीज हुई, और साथ की साथ, साथ की साथ हाई यील्डिंग वेराइटी आपको मिली, है ना, हाई यील्डिंग वेराइटी आपको मिली। लेकिन फिर भी ये इनफ नहीं था, फिर भी ये इनफ नहीं था। क्यों नहीं था यार? जो हम लोग एग्रोकेमिकल्स यूज कर रहे थे वो एक्सपेंसिव थे, ठीक है। जो एग्रोकेमिकल्स हम लोग यूज कर रहे थे दे वर एक्सपेंसिव। अब वो इतने एक्सपेंसिव थे कि हर कोई, हर फार्मर जो एग्रीकल्चर करता है वो, वो अफोर्ड नहीं कर सकता था, ठीक है। और अगर अफोर्ड कर भी रहा था, अगर अफोर्ड कर भी रहा था तो उसको वहां से इतना रिटर्न नहीं मिल रहा था। दूसरी चीज, कन्वेंशनल मेथड यूज हो रहे थे, पुराने जमाने के मेथड यूज कर रहे थे, जिसके वजह से क्रॉप प्रोडक्शन इंक्रीज तो हुई लेकिन उस लेवल की नहीं हो पाई कि यार मतलब कि सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर सके, ठीक है। तो ये सारी चीज, ये सारी चीज सॉल्व किसने करी? ये सारी चीज सॉल्व हुई आपके जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स के वजह से, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के वजह से। अब ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स में हमने ऐसा करा क्या? हम लोगों ने बेसिकली, हम लोग दो चीज कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? दो चीज कर सकते हैं, टू चीज, टू चीज, टू चीज कौन सी कर सकते हैं बच्चों? टू चीज कौन सी कर सकते हैं? पहली चीज कर सकते हैं कि हमने कोई बाहर से जीन लेके आए और उसको ऐड कर दिया, यानी कि हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग कर सकते हैं जीन एडिशन, ठीक है, या हम लोग क्या कर सकते हैं जीन सब्ट्रैक्शन, ठीक है। पता चल रहा है एडिशन और सब्ट्रैक्शन से बच्चों, पता चल रहा है क्या हो रहा है, है ना। जीन एडिशन का मतलब क्या है? जीन एडिशन का मतलब है मेरे बच्चों कि हम लोगों ने कुछ ऐड करा है, है ना, हम लोगों ने कुछ ऐड करा है तो उसको हम लोग कहेंगे जीन एडिशन, ठीक है। वहीं पर अगर हमने किसी जीन को साइलेंस कर दिया है, बोला है खामोश, ठीक है, यानी कि उसका जो वो काम कर रही है उसको रोक दिया है या उस जीन को हटा दिया है, तो हम लोग कहेंगे जीन सब्ट्रैक्शन। अब रोका और हटाया किसको जाता है? जो काम का नहीं है, है ना, जो काम का नहीं है, और या फिर उससे कुछ अच्छा काम हो नहीं रहा है, अच्छे की जगह खराब करे जा रहा है, तो हम या तो जीन एडिशन कर सकते हैं या हम लोग जीन सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं, ठीक है। इससे हमें क्या मिलेंगे? कुछ जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स मिलेंगे। क्या मिलेंगे? कुछ जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स मिलेंगे, ठीक है।
ठीक है। अब इस जीन मॉडिफिकेशन से हो क्या रहा था, है ना, क्या सोच के, क्या पॉइंट ऑफ व्यू लेके हम लोग ये जीएमसी बना रहे थे। जैसे तुम अब neet दे रहे हो तो तुमने कुछ सोचा होगा, है ना, कुछ सोचा होगा कि मैं बड़े होके कार्डियोलॉजिस्ट बनूंगा, मैं बड़े होके न्यूरोसर्जन बनूंगा, है ना। तो कुछ सोचा होगा तभी तुम उस रास्ते चल रहे हो, है ना, तभी तुम उस रास्ते चल रहे हो, है ना। बिना सोच के, बिना विजन के हम लोग कभी आगे नहीं बढ़ सकते। बहुत सिंपल सी बात है, हम लोग कभी भी बिना सोच के, बिना विजन के आगे नहीं बढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर हम लोगों के अंदर सोच नहीं है, विजन नहीं है, तो हम लोग हमेशा ना फिर आ, क्या कह सकते हैं, एक वर्कर की तरह ही रहेंगे। वर्कर एज इन कि जिसको जितना बोल दिया उतना कर लिया, है ना, है ना। आपको फिर हर चीज के लिए हम लोग डिपेंडेंट ही रह जाएंगे फिर, है ना, कि मम्मी ने बता दिया इतना तो इतना ही करूंगा, अपना दिमाग लगा ही नहीं रहे, ठीक है। तो अगर हमें कुछ भी चीज अचीव करनी है तो हमें वहां पर उसको विजुअलाइज करना पड़ेगा। हमें विजुअलाइज करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि मुझे ये करना है, फिर मुझे उसका रास्ता पता होना चाहिए कि इस इस रास्ते से मुझे वो चीज मिल जाएगी। अब मिल जाएगी तो मिलने के बाद उसकी बेकदरी नहीं करनी है, है ना, मिलने के बाद उसकी बेकदरी नहीं करनी है, क्योंकि अगर बेकदरी की तो दुनिया इतनी खराब है ना, इतनी खराब है कि एक बार तुम बेकदरी करोगे, दस बार तुम्हारी बेकदरी हो जाएगी, ठीक है। तो जो चीज मिल जाए, जो चीज मिल जाए उसकी कदर करनी है, ठीक है, ताकि तुम उसको और अच्छे लेवल पे ले जा सको, ठीक है, क्लियर है। तो यहां पर भी, यहां पर भी जब हम लोग ये जीएमसी कर रहे थे तो कुछ फैक्टर्स, कुछ प्रॉब्लम्स हमारे दिमाग में थी कि इन सारी प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए हमें जीएमसी बनाने हैं, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। अब वो प्रॉब्लम्स क्या थी? सबसे पहला, हमें प्लांट्स को, क्रॉप्स को टॉलरेंट बनाना था टुवर्ड्स ए बायोटिक स्ट्रेसेस, है ना, टेम्परेचर, पीएच जो भी आ रहा है, है ना, उन सब के अगेंस्ट हमें क्या बनाना था, इसे मोर टॉलरेंट बनाना था। क्या करना था सबसे पहली, अरे क्या हो रहा है ये बच्चों, पहला था make crops more tolerant towards abiotic stresses, ठीक है, टुवर्ड्स एबायोटिक स्ट्रेसेस, ठीक है बालको, सेकंड हो गया। अब पहला था कि एबायोटिक स्ट्रेसेस के खिलाफ हमें मोर टॉलरेंट बनाना था, दूसरा था कि यार केमिकल पेस्टिसाइड से छुटकारा पाना है, यानी कि केमिकल पेस्टिसाइड्स के ऊपर हमें भरोसा नहीं, हमें डिपेंडेंट नहीं रहना है, ठीक है। यानी कि देखो केमिकल पेस्टिसाइड हो या कोई और इंसान हो, है ना, आप हो, आपका कोई दोस्त है, अपने दोस्त के ऊपर भी पूरा रिलाई मत करो, है ना। मैं मैं ये नहीं बोल रही कि ट्रस्ट मत करो, रिलाई मत करो, डिपेंडेंट मत हो, है ना, क्योंकि जब तक तुम किसी और पे डिपेंडेंट हो ना, तब तक तुम कुछ बड़ा नहीं कर सकते, है ना। किसी और पे डिपेंडेंट नहीं रहना, अपने ऊपर डिपेंडेंट रहना है हर काम में, हर चीज में, है ना। ये चीज कभी नहीं करनी यार ये कर देगा वो कर देगा, नहीं, नहीं आती है तो सीखो, लेकिन अपने आप पे ही डिपेंडेंट रहो, इंडिपेंडेंट बनो, है ना, इंडिपेंडेंट बनो, ठीक है। इंडिपेंडेंट का मतलब ये नहीं है कि मटर गश्ती करने चले गए, मटर गश्ती करने नहीं जाना है। मटर गश्ती में तो सारे ही इंडिपेंडेंट है, मैं भी हूं, वो भी है, सब है, ठीक है। लेकिन हमें कामों में भी, अच्छे कामों में भी इंडिपेंडेंट रहना है। तो यहां पर हमें केमिकल पेस्टिसाइड्स पे डिपेंडेंसी कम करनी थी। क्या करनी थी? केमिकल पेस्टिसाइड्स पे डिपेंडेंसी कम करनी थी, ठीक है, डिक्रीज करनी थी हमें, ठीक है। क्या करनी थी? कम करनी थी, ठीक है। अब यार देखो, हमें पता है कि कुछ भी उगाते हैं जब उसको हम लोग हार्वेस्ट कर लेते हैं, है ना, जब उधर से हमें अपना प्रोडक्ट मिल गया है, तो उसके बाद बहुत सारे सॉइल में लॉस, फर्टिलिटी कम हो जाती है, कोई बहुत सारी दिक्कत होती है। तो तीसरा मोटिव ये था that we have to reduce post harvest loss, ठीक है। क्या करना था हमें? पोस्ट हार्वेस्ट लॉस को भी रिड्यूस करना था, ठीक है। क्या करना था? रिड्यूस करना था, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है। और सबसे बड़ी बात हमें करनी थी एफिशिएंसी इंक्रीज, है ना, एफिशिएंसी और क्वालिटी दोनों ही इंक्रीज करनी थी, है ना, ठीक है, क्लियर है। तो यार ये कुछ मुद्दे थे, है ना, ये कुछ मुद्दे थे जो हमें पूरे करने थे, और वो पूरे कैसे हो सकते थे? जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के वजह से हो सकते थे, ठीक है। अब देखो, अब देखो पहला एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करें, पहला एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करें तो वो है गोल्डन राइस। क्या है पहला एग्जाम्पल जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का? पहला एग्जाम्पल क्या है? वो है गोल्डन राइस, ठीक है। देखो बालको, मेरे साथ साथ लिखोगे, ठीक है, मेरे साथ साथ लिखोगे, और जिसने ऑलरेडी लिख रखा है, क्योंकि वैसे भी आखिरी महीना है, तो वही पॉइंट नोट डाउन करेंगे जो आपने मिस कर दिए हैं, है ना, या जो आपको समझ नहीं आया वो और एक्सप्लेन वे में आपको मिल गया है, तो वही पॉइंट नोट डाउन करेंगे। टाइम खोटी नहीं करने का है, ठीक है, टाइम खोटी नहीं करना है, ठीक है। लेक्चर देखो क्योंकि रिवीजन के लिए है, लेकिन वही चीज क्या करनी है, नोट डाउन करनी है जो आपके पास नहीं है, ठीक है, या कभी समझ नहीं आई थी, ठीक है, क्लियर है। देखो अब जब हम लोग गोल्डन राइस की बात करते हैं तो ये किसने, किसने सबसे पहले डेवलप किया था? ये डेवलप हुआ है by Ingo Potrykus and Peter Beyer, ठीक है। किसने करा था? इंगो पोट्राइकस and Peter Beyer, इन्होंने सबसे पहले क्या किया था, गोल्डन राइस को डेवलप किया था। It was developed by these two people, ठीक है। अब यार गोल्डन राइस में क्या किया था हमने, गोल्डन राइस में हम लोगों ने विटामिन ए की और आयरन डेफिशिएंसी को पूरा किया था, ठीक है। जो नॉर्मल डाइट में हमें विटामिन ए आयरन डेफिशिएंसी होती है उसको पूरा करने का काम हमने यहाँ किया था। यहां पर हमने क्या किया, यहां पर हमने vitamin A and iron deficiency को कम करने के लिए, है ना, इनकी कमी पूरी करने के लिए हमने गोल्डन राइस में इस तरह के कुछ जीन्स डाले। अब जो विटामिन ए है, है ना, अब जो विटामिन ए है, अगर इसकी डेफिशिएंसी हमारी बॉडी में होती है, ध्यान से सुनना, अगर इसकी डेफिशिएंसी हमारी बॉडी के अंदर होगी तो हमें क्या हो सकता है, हमें हो सकता है नाइट ब्लाइंडनेस। क्या हो सकता है, हमें हो सकती है नाइट ब्लाइंडनेस। अगर इसकी डेफिशिएंसी हुई तो नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगी, है ना, यानी कि रात में दिखेगा नहीं, ठीक है। अगर इसकी डेफिशिएंसी हुई तो हमें नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगी, यानी कि रात में कछु नहीं दिखेगा, ठीक है। अब कुछ नहीं दिखेगा तो रात में जब वॉशरूम के लिए उठोगे तो कभी सर यहां बजेगा, कभी सर यहां बजेगा, तो कुछ ना कुछ होता रहेगा, ठीक है। तो यार देखो, गोल्डन राइस के टाइम पे हमने क्या करना चाहा, हमने विटामिन ए को और आयरन डेफिशिएंसी को पूरा करना चाहा। कैसे, कैसे? विटामिन ए तब आएगा जब हमारे पास विटामिन ए अपने साथ साथ क्या लेके आएगा, ज्यादा से ज्यादा बीटा कैरोटीन, ठीक है। क्या करेगा ये, अक्यूमुलेट मोर बीटा कैरोटीन, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब ये कैसे हो सकता था, अब ये कैसे हो सकता था, इसके लिए हमें क्या करना है, हमें बनाना है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। अब वो क्रॉप कौन सा है हमें वो सोचना था, तो हमने यूज करा, हमने यूज करा ओराइजा सटाइवा। कौन सा क्रॉप यूज हुआ है, हमने यूज करा ओराइजा सटाइवा, ठीक है। हमने यूज किया कौन सा, ओराइजा सटाइवा यूज किया। ओराइजा सटाइवा के पास क्या था, ओराइजा सटाइवा को हमने एज मीडियम चूज किया, जिसके वजह से हमें ज्यादा से ज्यादा विटामिन ए की कमी हम पूरा कर सके, ठीक है। अब इसको पूरा करने के लिए, इसको पूरा करने के लिए क्या था, देखो अगर बीटा कैरोटीन कहां है, अगर बीटा कैरोटीन ज्यादा है, अगर बीटा कैरोटीन ज्यादा है तो क्या होगा, तो क्या होगा, ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, ज्यादा से ज्यादा विटामिन ए लेके आएगा, है ना, क्योंकि ये जो है beta carotene is the principal source of vitamin A, यहां से हमें सबसे ज्यादा विटामिन ए मिलता है। ये क्या है, it is the principal source of vitamin A, ठीक है। तो क्या हो रहा है, बीटा कैरोटीन अगर ज्यादा है, बीटा कैरोटीन बच्चों अगर ज्यादा है तो ये क्या लेके आएगा हमारे पास, ज्यादा से ज्यादा फिर हमारे पास क्या आएगा, विटामिन ए आएगा, ठीक है। और इसका नाम गोल्डन राइस क्यों पड़ा, इसका नाम गोल्डन राइस क्यों पड़ा, क्योंकि ये जो बीटा कैरोटीन है इसके वजह से ये इस राइस का जो कलर था, इस राइस का जो कलर था वो कैसा हुआ, येलो हुआ। तो येलो ना हो बोल के हमने इसका नाम दे दिया गोल्डन राइस। क्या नाम दे दिया हमने, नाम दे दिया गोल्डन राइस, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है। अब ये सब हुआ कैसे, क्यों हुआ, क्यों कराया, ये हमें पता चल गया। अब ये सब हुआ कैसे, तो हम लोगों ने सबसे पहले हमें विटामिन ए की कमी कर, पूरी करने के लिए बीटा कैरोटीन चाहिए था। बीटा कैरोटीन क्या जीन्स हमने कहां से लिया, हमने बीटा कैरोटीन का जीन्स लिया डेफोडिल से। कहां से लिया, डेफोडिल से हमने बीटा कैरोटीन का जीन लिया। कहां से लिया, डेफोडिल से लिया, ठीक है। अब इस जीन को, इस, इस बीटा कैरोटीन वाली जीन को हमने क्या किया, हम लोगों ने डाल दिया इनटू the rice, ठीक है। हम लोगों ने कहां डाल दिया, हमने डाल दिया इसे राइस प्लांट में। कहां डाल दिया, राइस प्लांट में। अब राइस प्लांट में पूरी वो टेक्निक यूज हुई, ट्रांसफॉर्मेशन, आइसोलेशन, सब कुछ यूज हुआ, ठीक है। यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम हम लोगों ने इसको कहां डाल दिया, राइस में डाल दिया। हम लोगों ने बीटा कैरोटीन वाला जीन उठाया, हमने उसको कहां डाल दिया, राइस प्लांट में डाल दिया। कहां डाल दिया, राइस प्लांट में डाल दिया, using beta, using Agrobacterium tumefaciens, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है। जिसके वजह से अब राइस में भी ज्यादा बीटा कैरोटीन आया, ज्यादा बीटा कैरोटीन आएगा तो हमें हमारे पास ज्यादा विटामिन ए मिलेगा, और ज्यादा विटामिन ए ही तो चाहिए था, यही तो दिमाग में था हमारा कि हमें विटामिन ए रिच राइस बनाने हैं, ठीक है। तो ये समझ आया, ये समझ आया। हम लोगों ने बीटा कैरोटीन हमें चाहिए होता है ताकि हमें ज्यादा से ज्यादा क्या मिल सके, विटामिन ए मिल सके।
अब बीटा कैरोटीन निकालने के लिए हमने डेफोडिल यूज करा, है ना, डेफोडिल यूज करा। अब डेफोडिल से हमने बीटा कैरोटीन के जीन्स निकाले और राइस प्लांट जो कि एक आपकी ओराइजा सटाइवा की वेराइटी थी, उससे हमने उसको उस राइस प्लांट में डाल दिया। किसकी मदद से? एग्रोबैक्टीरियम की मदद से। अब एग्रोबैक्टीरियम की मदद से जब वो जीन वहां चला गया है तो उसने अपने को मल्टीप्लाई करा होगा और हमें बहुत सारा बीटा कैरोटीन मिला होगा, जिसके वजह से ये जो राइस है वो येलो कलर के हुए और इनका नाम क्या रख दिया गया, इनका नाम क्या रख दिया गया, इनका नाम रख दिया गया गोल्डन राइस। क्या रख दिया गया? गोल्डन राइस नाम रख दिया गया। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। दूसरा, दूसरा बच्चों, दूसरा जो चीज थी, दूसरी जो चीज थी हमारी, दूसरा जो हमारा आ, हम लोगों ने जो किया है ना, दूसरा पॉइंट जो था वो था आपका कि हम लोगों ने प्रोडक्शन करी हिरुडिन की from transgenic Brassica napus seed. हम लोगों ने क्या करा, दूसरी चीज हमने क्या बनाई जेनेटिकली मॉडिफाइड करके, हम लोगों ने करा production of hirudin, production of hirudin from Brassica napus seeds. ठीक है, हम लोगों ने हिरुडिन की प्रोडक्शन करी यूजिंग ब्रासिका नेपस सीड। अब ये होता क्या है, अब ये हिरुडिन क्या होता है? सबसे पहले जब हम लोग बात करते हैं हिरुडिन की, हिरुडिन क्या है? हिरुडिन एक तरह का एंटीकोगुलेंट है। हिरुडिन क्या है? हिरुडिन एक तरह का एंटीकोगुलेंट है। ठीक है, एंटीकोगुलेंट है। कौन? आपका हिरुडिन। अब इस हिरुडिन की प्रोडक्शन में हम लोगों ने क्या यूज किया है? ब्रासिका नेपस के सीड्स यूज करे हैं। क्या किया है हम लोगों ने, क्या करा, हम लोगों ने सिंथेटिक हिरुडिन जीन ली और उसको कहाँ डाल दिया? ब्रासिका नेपस में डाल दिया। हम लोगों ने क्या करा, हिरुडिन जीन ली, हम लोगों ने हिरुडिन जीन ली और उसको कहाँ डाल दिया? ब्रासिका नेपस में डाल दिया। ठीक है, कहां डाल दिया? ब्रासिका नेपस में डाल दिया। फिर हम लोगों ने इसको क्या किया, हम लोगों ने इसको ग्रो कराया और जब हम लोगों ने ग्रो कराया तो हमने देखा इसके सीड में क्या था, इसके सीड में आपको क्या मिला? हिरुडिन मिला। क्या मिला? हिरुडिन मिला, वो एंटीकोगुलेंट मिला जिसकी हमें क्या थी, जरूरत थी। ठीक है, हमने हिरुडिन जीन ली, ब्रासिका नेपस में डाली, उसको ग्रो कराया, फिर देखा कि भैया सीड में तो बहुत सारा क्या आया है, हिरुडिन आया है। अब इस हिरुडिन को हम लोगों ने क्या किया, आइसोलेट किया, प्योरीफाई करा, सेपरेट करा, पूरी डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग करी और बाद में इसको यूज किया गया एज मेडिसिन।
ठीक है। बाद में इसे भले ही एज, एज मेडिसिन यूज किया गया है, लेकिन एग्रीकल्चर में देखो, एग्रीकल्चर में इसका यूज हुआ है, ठीक है, क्लियर है। तो दूसरा चीज हम लोगों ने क्या बनाया था, हम लोगों ने बनाया था आपका एक तो गोल्डन राइस और एक आपका ब्रासिका से हम लोगों ने बहुत सारा क्या निकाला, हेरोडिन यूटिलाइज करा। क्या निकाला, हेरोडिन यूटिलाइज करा, ठीक है। नेक्स्ट, रुक जाओ, नेक्स्ट, नेक्स्ट की अगर हम लोग बात करें, तीसरी चीज है ना, तीसरी चीज जो थी, एक मिनट एक मिनट, ये पढ़ लेते हैं पहले, है ना, ये हम लोगों ने कवर कर लिया है तो ये थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक है। हमने क्या करा, हमने करा ग्रीन रेवोल्यूशन। ग्रीन रेवोल्यूशन क्या था, है ना, ग्रीन रेवोल्यूशन में मैंने आपको बताया था कि ट्रिपलिंग ऑफ फूड सप्लाई हुई थी, बट इतना फूड नहीं था क्योंकि ह्यूमन पॉपुलेशन भी ग्रो हो रही थी, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या करा, हम लोगों ने बहुत सारा आ, आ, क्या देखा, हमने BIOTECHNOLOGY का मदद ली। हमने क्या करी, हमने BIOTECHNOLOGY की मदद ली, BIOTECHNOLOGY की मदद ली, ठीक है। क्यों मदद ली, क्यों मदद ली, क्योंकि यार देखो, जब हमारे ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे हमें सब मिल रहा था, इंप्रूव्ड क्रॉप वेराइटीज मिल रही थी, ठीक है, बट उसके लिए बेटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस चाहिए थी, एग्रोकेमिकल्स हम लोग बहुत यूज कर रहे थे, फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड यूज कर रहे थे, ठीक है। तो यार इन सब चीजों के वजह से ये सब कुछ क्या था, बहुत ज्यादा क्या था, एक्सपेंसिव था। क्या क्या था, बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव था, लेकिन इंक्रीज कर रहा था यील्ड, इंक्रीज यील्ड जरूर इंक्रीज कर रहा था, लेकिन बहुत ज्यादा क्या था, एक्सपेंसिव था। तो इन सबको हटाने के लिए हम लोगों ने क्या यूज किया, हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप यूज करे, ठीक है। अब उसके अलावा आपकी एनसीईआरटी में एक पोर्शन और जुड़ा है, है ना, आपकी एनसीईआरटी में एक पोर्शन और जुड़ा है, वो कौन सा पोर्शन है, वो है आपका एक्सप्लांट्स वाला, टिश्यू कल्चर वाला, ठीक है। तो टिश्यू कल्चर में बेसिकली क्या होते हैं, कुछ हम लोग क्या बोलते हैं कि एक्सप्लांट्स जो क्या करते हैं, एक्सप्लांट्स वो पार्ट ऑफ the plant है जिनसे हम एक पूरा प्लांट रीजनरेट करा सकते हैं। क्या है एक्सप्लांट, वो पार्ट ऑफ the plant है जिससे हम पूरा का पूरा प्लांट रीजनरेट करा सकते हैं। ऐसे पार्ट ऑफ the plant को हम लोग कहते हैं एक्सप्लांट। क्या बोलते हैं, एक्सप्लांट बोलते हैं। और ये कोई भी पार्ट हो सकता है प्लांट का, कोई भी पार्ट हो सकता है प्लांट का जिसको हम लोग बाहर निकालेंगे और टेस्ट ट्यूब में ग्रो कराएंगे अंडर दी स्टेराइल कंडीशन, ठीक है। अंडर स्टेराइल कंडीशन हम लोग इसको ग्रो कराते हैं और इसमें सारा जितना इसको न्यूट्रिएंट चाहिए, जो जो न्यूट्रिएंट चाहिए, जिस क्वांटिटी में मिलना चाहिए, वो सारा न्यूट्रिएंट भी प्रोड्यूस किया जाता है, वहां पर बनाया जाता है। क्या होता है, वहां पर उसको दिया जाता है, ठीक है।
Now this capacity to regenerate a whole plant from any cell explant is called totipotency. हमारे सेल्स के अंदर भी तो होता है टोटीपोटेंट नेचर कि कुछ कुछ सेल्स इनर सेल मास याद है आप लोगों को, ह्यूमन रिप्रोडक्शन, उधर से भी हम लोग काफी कुछ नया बना सकते हैं, है ना, ऑर्गन्स बना सकते हैं, किसी डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए उसको स्टेम सेल्स को, टोटीपोटेंट सेल्स को यूज किया जा सकता है। ऐसे ही ये एक्सप्लांट्स क्या कर रहे हैं, जब किसी एक्सप्लांट के पास, किसी सेल के पास एक पूरा पावर है कि उससे उस पूर, उस छोटे से पार्ट से एक पूरा प्लांट बन जाएगा, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, टोटीपोटेंसी कहेंगे। क्या बोलेंगे, टोटीपोटेंसी कहेंगे। ठीक है, क्लियर है। अब यहां पर, यहां पर मेन पोर्शन क्या है, मेन ये है कि ये जो एक्सप्लांट हमने लिया है उसको हमें न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करना है। क्या करना है, न्यूट्रिएंट मीडियम प्रोवाइड करना है। ठीक है, जैसे कि carbon source for example sucrose से मिल सकता है, inorganic salts, vitamin, amino acid, growth regulators like auxin, cytokines etcetera, ये सब उस प्लांट को देना है, ये सब उस प्लांट को देना है। अगर ये सब नहीं दोगे, सोचो ना, ऑक्सिन वो हार्मोन है जो हमें ग्रोथ के लिए चाहिए, साइटोकाइन वो हार्मोन है जो हमें ग्रोथ के लिए चाहिए, वही नहीं मिल रहा है तो तो दिक्कत है ना, वो तो देना पड़ेगा अगर उस एक्सप्लांट को रीजनरेट कराना है, वो भी एक अच्छे रेट में, वो भी अच्छी यील्ड के साथ, है ना। तो यार देखो, इन सबको जब हमने देखा, हम हमने क्या करा, हमने एक्सप्लांट लिया, हम लोगों ने उसको कल्चर कराया, हम लोगों ने उसको सब कुछ दिया, हमने देखा कि कुछ प्लांट्स बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन में भी क्या आ सकते हैं, पूरा रीजनरेट हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं, शॉर्ट ड्यूरेशन में भी हम हमारे पास हम लोग एक प्लांट को रीजनरेट करवा सकते हैं। ठीक है, क्या कर सकते हैं, शॉर्ट ड्यूरेशन का टाइम है, बहुत कम टाइम में हम ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट यील्ड बना सकते हैं। ठीक है, नाउ इस मेथड को जिससे हम लोग क्या कहते हैं, जिससे हम लोग एक्स प्लांट से बहुत सारे प्लांट बना रहे हैं, एक एक्स प्लांट से हम लोग काफी जल्दी क्या कर सकते हैं, अपना प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं, अपनी यील्ड बढ़ा सकते हैं। इसको हम लोगों ने क्या बोला, हमने बोला माइक्रो प्रोपगेशन। क्या बोला, माइक्रो प्रोपगेशन। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब ये जो प्लांट हम लोग ग्रो करा रहे हैं सेम न्यूट्रिएंट मीडिया में, उस एक ही एक्सप्लांट से, है ना, या बहुत सारे एक्सप्लांट से, तो उन सबका जो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा वो बिल्कुल क्या रहेगा, आइडेंटिकल रहेगा। ठीक है, क्या रहेगा, आइडेंटिकल रहेगा, किससे, ओरिजिनल प्लांट से। और इसलिए इनको क्या बोला जाता है, सोमा क्लोन्स बोला जाता है। क्यों? क्योंकि बिल्कुल एक्सप्लांट से बिल्कुल आइडेंटिकल, बिल्कुल छपा छपाया। आप लोगों ने सूर्यवंशम देखी है, है ना, अमिताभ बच्चन वाली मूवी जो सोसा कौन सा, वो जो येलो कलर वाला सोनी मैक्स है, है ना, उस पे आती है, है ना। तो उस पे वो नहीं होता बिल्कुल अमिताभ बच्चन ही पापा है, अमिताभ बच्चन ही बेटा है, तो बिल्कुल दोनों की शक्ल सेम कर मिल रही है। ऐसी एक्सप्लांट और आने वाले जो प्रोजेनीज हम लोग बनाने की कोशिश कर रहे हैं उनका और पेरेंट प्लांट का और ऑफस्प्रिंग का बिल्कुल सेम सेम जेनेटिक कंस्टिट्यूशन होगा और सेम सेम वो दिखेंगे, इसलिए उनको क्या बोला जाता है, सोमा क्लोन्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, सोमा क्लोन्स भी बोला जाता है। और इनके लिए हम लोगों ने क्या करा है, टोमेटो, बनाना, एप्पल, ऐसे बहुत सारे फ्रूट्स, ऐसे बहुत सारे प्लांट्स हम ऑलरेडी बना चुके हैं, ठीक है। क्या कर चुके हैं, बना चुके हैं, ठीक है। अब मान लो, अब मान लो कि हमारा जो प्लांट है वो इन्फेक्टेड है, हमारा जो प्लांट है वो इन्फेक्टेड है, लेकिन जो उसका सबसे ऊपर मेरिस्टम वाला पार्ट होता है, जो एपिकल मेरिस्टम होता है, वो हमेशा वायरस फ्री रहता है, वो कभी भी क्या होता है, वो कभी भी इन्फेक्टेड नहीं होता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उस मेरिस्टम को रिमूव करेंगे और उसको इन विट्रो कंडीशंस में ग्रो करेंगे, यानी कि बाहर टेस्ट ट्यूब में ग्रो करेंगे, ठीक है। तो वहां पर ग्रो करके फिर उसको आगे कहां डाल देंगे, कल्चर कर लेंगे, है ना, उसको फिर उसको यूटिलाइज कर लेंगे। तो एक इन्फेक्टेड प्लांट से हमने वो पार्ट निकाला जो कि बिल्कुल अनइन्फेक्टेड है, उसको उठाया और उसको कहीं और बाहर इन विट्रो कंडीशन में ग्रो करा लिया, ठीक है। और फिर हमें क्या मिल गया, हमें एक वायरस फ्री प्लांट मिल गया। क्या मिल गया, वायरस फ्री प्लांट मिल गया। और इसके हेल्प से हमने बनाना, शुगर केन, पोटैटो जैसे प्लांट्स भी ग्रो करे हैं, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट कुछ कभी कभी हम लोग क्या करते हैं, कभी कभी हम लोग सिंगल सेल्स को आइसोलेट करते हैं। हमने प्लांट से एक सिंगल सेल लिया, ठीक है, और उनकी सेल वॉल को डाइजेस्ट कर दिया, उनकी सेल वॉल तोड़ दिया। हमारे पास क्या है, सिर्फ अंदर वाला मटेरियल है। क्या है, सिर्फ अंदर वाला मटेरियल है, ठीक है। अब उसको हमने क्या लिया, उस अंदर वाले मटेरियल में से भी हमने प्रोटोप्लास्ट लिया। क्या लिया, प्रोटोप्लास्ट लिया। अब इस प्रोटोप्लास्ट को हमने दो अलग तरह के प्रोटोप्लास्ट को मिक्स कर दिया। हमने क्या करा, एक सेल यहां से लिया था, एक सेल यहां से लिया था, सेल मेम्ब्रेन दोनों की तोड़ दी। अब हमने क्या करा, दोनों के प्रोटोप्लास्ट को मिक्स कर दिया। हमने मिक्स करके क्या कोशिश करी कि हम लोग कुछ नया वेराइटी बनाएंगे। मिक्स तो तभी हो रहा है ना जब कुछ नया बनेगा, मिक्स होके तो नया ही बनेगा, ठीक है। अब चाहे आप कुछ भी मिक्स कर रहे हो, है ना, है ना, कुछ लिमका में पेप्सी, पेप्सी में लिमका, लिमका में, और आजकल रील भी कैसी चल रही है, है ना, कोई आ, चॉकलेट गोलगप्पा खा रहा है, है ना, कोई मोमोज चॉकलेट मोमोज खा रहा है। यार मोमोज कोई चॉकलेट मोमोज कैसे खा सकता है, मोमोज तो तीखे ही अच्छे लगते हैं ना। मतलब बहुत सारी चीजें क्या हो रही है, मिक्स ही हो जा रही है। चॉकलेट मैगी जैसी चीजें बन रही है, फैंटा मैगी, ओ बाप रे, मतलब पता नहीं क्या क्या बने जा रहा है। तो ये सारी चीज क्या है, मिक्सचर है कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि दो अच्छी चीज को मिला के कुछ और अच्छा बना सके। अब जरूरी नहीं है कि वो अच्छा ही बने, है ना। अब फैंटा मैगी को देख लो कैसी लग रही होगी भाई साहब, मैंने तो खाई भी नहीं है, ठीक है। तो यार देखो क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, ठीक है। तो यहां पर हमने प्रोटोप्लास्ट लिया, दोनों प्रोटोप्लास्ट को क्या कर दिया, मिक्स कर दिया, ये सोच के कि यार इधर से मैंने डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स ले ली है और यहां से मैंने डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक ले लिए हैं, ठीक है। तो यहां पर फिर हमें क्या मिल गया, एक हाइब्रिड प्रोटोप्लास्ट मिल गया, ठीक है। और हमें क्या बन गया, एक नया प्लांट बन गया। इस तरह के हाइब्रिड्स को हम लोग क्या बोलते हैं, सोमैटिक हाइब्रिड बोलते हैं, और इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन। क्या बोलते हैं, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। क्लियर है, इतना क्लियर है। अब यार देखो, हम लोगों ने सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन से एक चीज बना रखी है जिसका नाम है पोमैटो, यानी कि टोमेटो प्लस पोटैटो। ऑल्दो इतना सक्सेसफुल नहीं हुआ ये, लेकिन फिर भी इत-, इतना हो गया कि हम लोग इसके बारे में पढ़ लेते हैं। ये किससे बना है, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन से ही बना हुआ है, ठीक है। क्या आपका पोमैटो, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। अब यार इतना मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स क्यों बना रहे हैं, क्या मोटिव है, क्या विजन लेके बना रहे हैं। पहला विजन क्या था, उनको मोर टॉलरेंट बनाना है एबायोटिक स्ट्रेसेस के खिलाफ, ठीक है, रिड्यूस करना है केमिकल पेस्टिसाइड्स पे डिपेंडेंसी कम करनी है, पोस्ट हार्वेस्ट लॉस कम करने हैं, ठीक है, इंक्रीज एफिशिएंसी करनी है, ठीक है, साथ ही साथ exhausted nutritional value of food, है ना, न्यूट्रिशनल वैल्यू ऑफ फूड को बढ़ाना है, ज्यादा से ज्यादा न्यूट्रिएंट्स उसके अंदर डालने हैं। ये सब हमें करना है किसके साथ, आपके जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के साथ। और हमने क्या एग्जाम्पल पढ़ लिया है, हमने एग्जाम्पल पढ़ लिया यार आपके गोल्डन राइस का, ठीक है, हमने अपने, हमने एग्जाम्पल पढ़ लिया है किसके, आपके गोल्डन राइस का एग्जाम्पल पढ़ लिया है, ठीक है। और आपका ब्रासिका नेपस से हम लोग कैसे हिरुडिन बना रहे हैं वो हमने पढ़ लिया है, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड जो पोर्शन है जो आपकी एनसीईआरटी में बड़े प्यार से दे रखा है, तीसरा पोर्शन है आपका बीटी वाला, है ना, यानी कि बैड ट्रिप वाला। कौन सा पोर्शन है, बैड ट्रिप वाला पोर्शन है, ठीक है। यानी कि क्या किया है हमने इसमें, हम लोगों ने, हम लोग पहले बाहर से इंसेक्टिसाइड यूज कर रहे थे, है ना, बाहर से इंसेक्टिसाइड्स निकाल रहे थे, यूज कर रहे थे, जिनकी वजह से क्रॉप की, अ, क्रॉप की हेल्थ पे, क्रॉप की क्वालिटी पे भी बहुत ज्यादा फर्क पड़ रहा था। लेकिन अब हमने सोचा कि अब हम अंदर अपने खुद के अंदर ही एक पेस्टिसाइड बनाएंगे, एक इंसेक्टिसाइड बनाएंगे। तो वो जो इंसेक्टिसाइड बना है वो बना है इस तीसरे केस में, ठीक है, जब हम लोगों ने अंदर ही क्या बना लिया है, इंसेक्टिसाइड बना लिया है, ठीक है। तो ये कैसे, सबसे पहला है पेन चेंज करना भूल गई हूं, ठीक है। सबसे पहला क्या है, सबसे पहले आपको पढ़ना है ये इंसेक्टिसाइड बना कैसे। तो ये बना एंडोटॉक्सिन्स ऑफ बैसिलस थुरिंजिएंसिस, थुरिंजिएंसिस, ठीक है। इसकी मदद से, इसकी मदद से हमने क्या कर पाए, हम क्या कर पाए, हम बना पाए पेस्टिसाइड, हम क्या बना पाए, इंसेक्टिसाइड बना पाए, ठीक है। तो क्या होता है, ये जो, ये जो आपका बैसिलस थुरिंजिएंसिस होता है ड्यूरिंग स्पोरुलेशन क्या करता है, ये एक इंट्रासेलुलर क्रिस्टलाइन बॉडीज बनाता है। कब? जब स्पोरुलेशन के टाइम पे जाने, यानी कि जब मल्टीपल कॉपीज बना रहा है उस समय क्या करता है, ये अपने अंदर इंट्रासेलुलर क्रिस्टलाइन बॉडीज बना लेता है। और इन, इन क्रिस्टलाइन बॉडीज के पास क्या होता है, एक प्रोटीन होता है। क्या होता है, एक प्रोटीन होता है जो कि एक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन है, ठीक है। क्या है, एक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन है, यानी कि इंसेक्ट को मारने वाला प्रोटीन है, ठीक है। अब ये जो प्रोटीन है इसको हम लोग कहते हैं एंडोटॉक्सिन। क्या बोलते हैं इस प्रोटीन को, इस इंसेक्ट के, इंसेक्ट को मारने वाले प्रोटीन को हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोटॉक्सिन बोलते हैं, ठीक है। अब ये क्या हो, एंडोटॉक्सिन क्या होता है, एक्यूमुलेट होता रहता है, एक्यूमुलेट होता है, एक्यूमुलेट होता है और एक्यूमुलेट होता है। ये इतना एक्यूमुलेट होता है कि, लेकिन ये क्या है, अभी इनएक्टिव है। क्या, क्या है, इनएक्टिव है, बिल्कुल इनएक्टिव है कि कुछ नहीं करेगा, है ना। प्लांट को अपने आप को कोई दुख दर्द पीड़ा नहीं देगा, जो भी दुख दर्द पीड़ा और बीटी देनी है वो दूसरे को देगा, ठीक है। तो नो दुख दर्द पीड़ा फॉर my self, only दुख दर्द पीड़ा for the person who is, uh, basically, uh, क्या कह सकते हैं, जो मुझे परेशान कर रहा है, तो हम उनको दुख दर्द पीड़ा देंगे। तो हमने क्या करा, अब ये जो इनएक्टिव टॉक्सिन है इसका नाम है प्रोटॉक्सिन। प्रोटॉक्सिन, प्रो वर्ड आ रहा है तो ये इनएक्टिव है। अब क्या होगा, अब जैसे ही मान लो, जैसे ही इंसेक्ट आया, इंसेक्ट आ रहा है खुश हो होके होके खुश होके, वो अब कहाँ बैठा, वो आया और आपके पास क्या आया, वो आपका, वो बड़े खुश हो होके आ रहा है, बड़े खुश होके आ रहा है ना कि वो आएगा, वो बैठेगा और उस प्लांट को खराब करना शुरू करेगा, है ना। तो अब हमने क्या करा, हमने उस बीटी जीन को एक प्लांट में डाल दिया है। हमने क्या करा है, उस बीटी जीन को उस प्लांट में डाल दिया है। अब जब प्लांट में ये बीटी जीन है तो उस प्लांट में ये इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन भी है जो इनएक्टिव है। अब जैसे ही इंसेक्ट आएगा उस प्लांट को हार्म करेगा, वो क्या करेगा, बेसिकली काटेगा, खाएगा, उस प्लांट को खोखला बनाने की कोशिश करेगा। अब क्या होगा, अब क्या होगा, जैसे ही ये जो आपका प्रोटॉक्सिन है, इंसेक्ट ने खाया उसे, है ना, इंसेक्ट ने ये प्रोटॉक्सिन खा लिया, अब उसकी इंसेक्ट की गट में पहुंचा, तो इंसेक्ट की गट का जो एल्कलाइन मीडियम है, ये एल्कलाइन मीडियम इस इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन को एक्टिवेट कर देगा। क्या करेगा? इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन को एक्टिवेट कर देगा। अब जैसे ही एक्टिवेट होगा, कहां पर एक्टिवेट हुआ है? उसकी गट में, उसकी मिड गट में, उस इंसेक्ट की मिड गट में ये एक्टिवेट हो गया है, ठीक है। अब क्या करेगा, ये जो आपका बीटी है, है ना, ये जो बीटी देने वाला एंडोटॉक्सिन है, ये उसकी गट में इतने छेद करेगा, इतने छेद करेगा, इतने छेद करेगा कि इसे समझ नहीं आएगा कि समझ जाओ, ठीक है। वैसे इसे समझ नहीं आएगा कि इसके साथ हो क्या रहा है, ठीक है। तो क्या करता है ये, उसकी मिडगट को इतना डैमेज करता है, उसमें इतने पोर्स करेगा, इतने पोर्स करेगा, जिसके वजह से स्वेलिंग हो जाएगी। स्वेलिंग के वजह से सब कुछ क्या हो जाएगा, फट जाएगा। स्वेलिंग के वजह से स्वेल इतना हो जाएगा कि वो पूरा फट जाएगा और, और इंसेक्ट तो गया, है ना, टाटा बाय बाय, चला गया, ठीक है। तो यार इस, इस अच्छी सी चीज का यूटिलाइज हमने कहाँ किया, हमने किया प्लांट्स में। इस चीज का यूटिलाइजेशन हमने कहाँ किया, हमने किया इस चीज का यूटिलाइजेशन प्लांट्स में, ठीक है। तो सबसे पहले, सबसे पहले हमने क्या किया था, सबसे पहले हमने प्रोटॉक्सिन जो कि इनएक्टिव है, ये क्या करेगा, ये जैसे ही, ये जैसे ही गट में जाएगा तो इसके एल्कलाइन मीडियम के वजह से ये एक्टिवेट हो जाएगा। अब जैसे ही ये एंडोटॉक्सिन एक्टिवेट हुआ है, ये जो एंडोटॉक्सिन अब एक्टिवेट हुआ है, ये क्या करेगा, ये इतने, ये पोर्स क्रिएट करेगा, ठीक है, डैमेज कर देगा गट को, जिसके वजह से स्वेलिंग हो जाएगी या फिर लाइसिस हो जाएगी। अब लाइसिस के वजह से क्या हो जाएगा, इंसेक्ट डेड, ठीक है। तो ये है एक तरह का कि हमने अपने अंदर ही इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन ले लिया है, ठीक है। अब ये जो आपका प्रोटीन है ये डिपेंड करता है कि कौन सा इंसेक्ट के खिलाफ ये अपना आ, क्या शो करता है कि कौन से इंसेक्ट के खिलाफ ये धरना देके बैठेगा, कि कौन से इंसेक्ट के खिलाफ ये अपना पूरा प्रदर्शन दिखाएगा, ठीक है। तो ऐसे इस बीटी को यूज करते हुए, इस बेसिलस थुरिंजिएंसिस को यूज करते हुए हमने काफी सारे प्लांट्स बनाए, ठीक है। क्या बनाए, काफी सारे प्लांट्स बनाए, ठीक है। अब जैसे कि बीटी टॉक्सिन, बीटी कॉटन बना, बीटी कॉर्न बना, ठीक है, BT tomato, BT rice, BT potato, ये सारे क्या है, एग्जाम्पल्स हैं किसके, बीटी जीएमसी के, बीटी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के, ठीक है। लेकिन, लेकिन अभी मैंने बोला कि स्पेसिफिक है ये, है ना, स्पेसिफिक है, it is specific कि ये वाला इंसेक्ट आएगा तो ही इसको मारूंगा। तो इसके लिए भी अलग अलग जीन्स है, इसके लिए भी अलग अलग जीन है। और ये एंडोटॉक्सिन बनाने वाली जीन को हम लोग क्या बोलते हैं, क्राई जीन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्राई जीन बोलते हैं। ये वो जीन्स हैं जो ये वाला प्रोटीन बना रही हैं। कौन है? ये वो जीन है जो ये, ये वाला प्रोटीन क्या बना रही है? ये वाला प्रोटीन बना रही है। ठीक है, क्लियर है? इतना क्लियर है? इतना क्लियर है? जल्दी बता दो, इतना क्लियर है? ठीक है। अब for example there are, there is a gene cry one A C and cry one A B. क्या है? क्राई वन ए सी और क्राई वन ए बी, है ना, cry one A C, cry one A B, और ये बहुत बार पूछा गया है क्राई जीन वाला। ये दोनों क्या करती हैं? कॉटन बॉलवर्म और कॉटन बोन, ये क्या किसको, किसको, किसके खिलाफ काम करेगी? ये काम करेगी कॉटन बॉलवर्म के खिलाफ। ठीक है, ये किसके खिलाफ काम करेगी? कॉटन बॉलवर्म के खिलाफ। और दूसरी किसके के खिलाफ काम करती है? कॉर्न बोरर। ठीक है, किसके खिलाफ? कॉर्न बोरर के खिलाफ। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलो अब इसके अलावा, इसके अलावा there are certain, uh, क्या कह सकते हैं, जैसे कि लेपिडोप्टेरन्स है, है ना, लेपिडोप्टेरन्स है, इसके खिलाफ, इसके, इसको इन्फेक्ट करने कौन आता है? आपके टोबैको, हाँ, टोबैको वो बर्ड वॉर्म आते हैं, आर्मी वॉर्म आते हैं। कॉलियोप्टेरन्स को इन्फेक्ट करने के लिए कॉलियोप्टेरन्स कौन है? आपके बीटल वॉर्म्स हो गए, बीटल्स हो गए। ठीक है, डिप्टेरन्स कौन है? आपके फ्लाइज एंड मस्किटो। ये सारे क्या हैं? अलग अलग ऑर्गेनिज्म हैं, ये सारे अलग अलग ऑर्गेनिज्म हैं, ये सारे अलग अलग इंसेक्ट्स हैं जो आपके, अ, किसको खराब करने के लिए, प्लांट को खराब करने के लिए आते हैं। ठीक है, जैसे कि आपका लेपिडोप्टेरन्स हो गया, डिप्टेरन्स हो गया और आपका कोलियोप्टेरन्स हो गया। ठीक है, क्लियर है? इतना क्लियर है? अब एक बार इसको एनसीईआरटी के समेत पढ़ लेते हैं। ये देखो, देखो, ओके, हमने क्या बनाया? हमने अपने अंदर ही इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन बना लिया है। क्या बना लिया है? इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन बना लिया है। फॉर एग्जाम्पल इंसेक्ट कौन कौन से? कुछ लेपिडोप्टेरन्स बहुत बार पूछा गया है, कौन से होते हैं? Tobacco budworm, army worm, coleopterans, beetles हो गए, डिप्टेरन्स जैसे कि फ्लाइज और मस्किटो। अब हमारा जो बीटी टॉक्सिन है वो क्या बनाता है? बताया था, क्रिस्टल्स बना लेता है, जिसको हम लोग कहते हैं आपका एंडोटॉक्सिन या फिर हम लोग कहते हैं इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन। अब ये इंसेक्ट, इन, इन, इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन किसमें रहता है? इनएक्टिव फॉर्म में रहता है। ठीक है, लेकिन जैसे ही वो इंसेक्ट इसको खाएगा, वो इनएक्टिव टॉक्सिन जो होगा कन्वर्ट हो जाएगा एक्टिव फॉर्म में due to the alkaline pH of gut. ठीक है, अल्कलाइन पीएच के वजह से वो इनएक्टिव वाला एक्टिव फॉर्म में चला जाएगा। अब जैसे ही वो एक्टिव फॉर्म में चला जाएगा, नाम इसका बीटी है, लेकिन ये बीटी किसको दे रहा है? टॉक्सिन उसको इंसेक्ट को दे रहा है। किसको दे रहा है? नाम बीटी इसका है बैड ट्रिप, है ना, लेकिन बीटी दे किसको रहा है? इंसेक्ट को बीटी दे रहा है। ठीक है, अब जैसे ही ये क्या करता है, इट सॉल्युबलाइज, क्रिस्टल को सॉल्युबलाइज कर देता है, जिसके वजह से एक्टिवेटेड टॉक्सिन मिडगट की एपिथेलियल सेल्स के साथ बड़े प्यार से बाइंड करेगा और बाइंड करके उसमें इतने पोर्स क्रिएट करेगा, इतने पोर्स क्रिएट करेगा, इतने पोर्स क्रिएट कर देगा कि जिसके वजह से वहां पर स्वेलिंग हो जाएगी, लाइसिस हो जाएगी और फिर इंसेक्ट का इंसेक्ट जी भगवान को प्यारा हो जाएंगे। ठीक है, अब इनको, इस बीटी को, इस बीटी को कुछ स्पेसिफिक जीन है जो ये बीटी बना रहे हैं, ये वाला एंडोटॉक्सिन बना रहे हैं, उन जीन को बोला जाता है क्राई जीन। क्या बोला जाता है? क्राई जीन बोला जाता है। फॉर एग्जाम्पल अभी बताया cry one A C, cry, cry two A B किसको कर रहा है? कॉटन बॉल वॉर्म्स को। और क्राई वन ए बी किसको कर रहा है? आपका कॉटन बोरर को। किसको कर रहा है? कॉर्न बोरर को। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? इतना मैं आपको अभी तक पढ़ा चुकी हूं, इतना मैं आपको अभी तक क्या कर चुकी हूं, पढ़ा चुकी हूं। ठीक है, नेक्स्ट आपका आ जाता है, हाँ नेक्स्ट आपका आ जाता है क्या, फोर्थ पोर्शन। अभी तक हम लोगों ने क्या किया था, अभी तक चाहे वो गोल्डन राइस हो, चाहे वो हिरिडन हो, चाहे वो बीटी टॉक्सिन हो, हमने कहीं से कुछ निकाला और कहीं पर कुछ ऐड कर दिया, है ना। यानी कि अभी तक क्या चल रहा था, जीन एडिशन चल रहा था। ठीक है, क्या चल रहा था, जीन एडिशन चल रहा था। अब क्या करेंगे, अब बारी है जीन सब्ट्रैक्शन की या फिर किसी जीन को साइलेंस करने दे, कर देने की, खामोश कर देने की। ठीक है, तो यार देखो होता क्या है, होता क्या है, सबसे पहले तो होता क्या है, अब होता यह है, होता यह है कि एक, एक ये आपकी एनसीईआरटी की पिक्चर है, ठीक है, एक नीमाटोड है, एक नीमाटोड है जिसका नाम है मिलोइडी गाइने। ये मिला, ये नीमाटोड क्या करता है, टोबैको की रूट में, है ना, टोबैको की रूट में आता है और टोबैको की रूट में आकर के क्या करता है, क्या करता है, ये उसके अंदर कोई डिजीज कॉज करता है। क्या करता है, कुछ डिजीज कॉज करता है। ठीक है, क्या करता है, कुछ डिजीज कॉज करता है। ठीक है, कौन सी डिजीज कॉज करता है, ठीक है, बेसिकली ये क्या करता है, ये जो आपका नीमाटोड है, है ना, ये नीमाटोड क्या करेगा, ये नीमाटोड एक डिजीज कॉज करेगा जिसका नाम है क्राउन गॉल डिजीज, है ना। क्राउन गॉल डिजीज में होता क्या है, देखो क्राउन गॉल डिजीज में, ठीक है, तो होता क्या है, होता यह है बच्चों कि अब हमने जीन सब्ट्रैक्शन करना है, तो जीन सब्ट्रैक्शन का जो मेथड दे रखा है वो है आपका आरएनए इंटरफेरेंस। क्या दे रखा है, आरएनए इंटरफेरेंस दे रखा है। अब ये यूज कहाँ होगा, तो यार देखो हमारा जो टोबैको प्लांट होता है, टोबैको प्लांट के अंदर, टोबैको प्लांट के अंदर क्या आता है, टोबैको प्लांट को एक इंसेक्ट है, एक पेस्ट है जो बड़ा परेशान करता है। ठीक है, इस टोबैको प्लांट की रूट को इन्फेक्ट करने कौन आता है, इसको इन्फेक्ट करने आता है मिलोइडी गाइने, जो कि एक क्या है, जो कि एक नीमाटोड है। क्या है, एक नीमाटोड है। अब ये नीमाटोड इसकी रूट को क्या करता है, बड़ा परेशान करता है, बड़ा ही ज्यादा इन्फेक्ट करता है, ठीक है। अब जब रूट को इन्फेक्ट करता है तो कैसे इन्फेक्ट करता है, ये इसकी रूट में क्या कॉज कर देता है, नॉट क्रिएट कर देता है, है ना, नॉट्स, नोड्यूल्स, नॉट्स जैसा क्रिएट कर देता है, और जिसके वजह से इस क्रॉप की यील्ड अच्छे से नहीं हो पाती है, यील्ड नहीं हो पाती है, क्वालिटी भी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। अब यार ये तो बड़ी चिंता वाली बात है। अब इस चिंता वाली बात को हमें क्या करना है, हमें करना है इसको ठीक। हमें क्या करना है, इस चिंता वाली बात को बिल्कुल ठीक करना है। ठीक कैसे करेंगे, ठीक करते हैं with the help of RNA interference. In RNA interference की मदद से हम लोग इसको क्या करेंगे, ठीक करेंगे। कैसे ठीक होगा, कैसे ठीक होगा, हम लोग सबसे पहले इसमें मदद लेंगे किसकी, एग्रोबैक्टीरियम की मदद लेंगे। किसकी मदद लेंगे, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस की मदद लेंगे, ठीक है। अब देखो, अब जब ये, ये इसको खराब करने आता होगा, है ना, ये इसको नॉट बनाने में, इस प्लांट के अंदर नॉट बना बनवाता होगा, तो यार सब इसका डीएनए आता होगा, डीएनए क्या बनाता होगा, एमआरएनए, है ना, एमआरएनए बनाता होगा, और ये एमआरएनए आगे प्रोटीन बनाता होगा, ठीक है, प्रोटीन बनाता होगा, ठीक है। अब हमें क्या रोकना है, इस एमआरएनए को ही बनने से रोक देना है, इस एमआरएनए को प्रोटीन बनाने से ही रोक देना है, ठीक है। कैसे रोकेंगे, अब आपका ये जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस है बच्चों, ये क्या करेगा, ये बेसिकली क्या करेगा, वायरस ट्रांसपोजोन्स कहां डालेंगे हम लोग, पहले से ही मिलोय, पहले से ही कहां डाल देंगे, टोबैको प्लांट में डाल देंगे। कहां डाल देंगे, पहले से ही टोबैको प्लांट में डाल देंगे। यानी कि एग्रोबैक्टीरियम की मदद से हमने क्या किया कि इसके जैसे ही सेम जीन्स, इसके जैसे ही सेम जीन्स, यानी कि nematode specific genes, nematode specific genes हम कहां डाल देंगे, हम डाल देंगे आपके टोबैको प्लांट के अंदर। अब टोबैको प्लांट में जब ये जीन्स जाएंगे तो डीएनए बनेगा, डीएनए के बाद एक सेंस आरएनए बनेगा और एक एंटी सेंस आरएनए बनेगा, यानी कि हमारे पास क्या बन जाएगा, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए की फॉर्मेशन होगी। क्या होगी, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए की फॉर्मेशन होगी। अब, अब जब नीमाटोड, ओरिजिनल नीमाटोड आएगा, है ना, जब मान लो अब आ गया कौन, आपका ओरिजिनल नीमाटोड आ गया। ओरिजिनल नीमाटोड आने के बाद क्या होगा, ओरिजिनल नीमाटोड आने के बाद क्या होगा, इसका, इसका ये जो ओरिजिनल नीमाटोड आया है ये भी अपना क्या लेके आएगा, आरएनए लेके आएगा। अब ये जो इसका आरएनए है ये इससे क्या कर जाएगा, बाइंड कर जाएगा। क्या कर जाएगा, बाइंड कर जाएगा। अब ये आरएनए जो नीमाटोड का, ओरिजिनल नीमाटोड का आरएनए था, ये जब इससे बाइंड कर जाएगा तो, तो ये आगे ट्रांसलेशन नहीं होने देगा, और जब ट्रांसलेशन नहीं होगा तो प्रोटीन नहीं बनेगी, प्रोटीन नहीं बनेगी तो क्या नहीं होगा, तो ये रूट नॉट डिजीज भी नहीं होगी। क्या होगा, तो ये रूट नॉट डिजीज भी नहीं होगी। तो यहां पर हमने क्या करा है, इस स्पेसिफिक आरएनए को क्या कर दिया है, साइलेंस कर दिया है। क्या कर दिया है, साइलेंस कर दिया है। ठीक है, क्लियर है बच्चों, इतना क्लियर है, इतना क्लियर है, जल्दी बता दो, इतना क्लियर है। एक तो ये हो गया है ना, एक तो ये हो गया, ठीक है, एक तो ये हो गया। दूसरा क्या है, दूसरा क्या है, देखो दूसरा है, दूसरा है कि यही सेम आरएनए इंटरफेरेंस हमने यूज किया कहां पर, फ्लेवर सेवर टोमेटो में। कहां पर, फ्लेवर सेवर टोमेटो में। तो हो क्या रहा था, हो क्या रहा था कि यार टोमेटोज के अंदर एक जीन था, ठीक है, एक जीन था जो क्या कर रहा था, जो क्या कर रहा था, एक एंजाइम बना रहा था जिसका नाम था गैलेक् पॉलीगैलेक्टोयूरेनेस। क्या नाम था, पॉलीगैलेक्टोयूरेनेस। ये पॉलीगैलेक्टोयूरेनेस टोमेटो को ज्यादा जल्दी सॉफ्टन कर रहा था, यानी कि ज्यादा जल्दी पिलपिला कर देगा, जिसके वजह से वो ज्यादा उसकी शेल्फ लाइफ नहीं रह पाएगी। अब हमें टोमेटोज की शेल्फ लाइफ लाइफ बढ़ानी थी। हमें क्या करना था, हमें टोमेटोज की शेल्फ लाइफ बढ़ानी थी, जिसके लिए जिसके लिए हमें इस पॉलीगैलेक्टोयूरेनेज बनाने वाली जीन को रोकना था, इसको चुप कराना था, इसको साइलेंस कराना था, ठीक है। तो ये जो साइलेंसिंग हुई जिसके वजह से हम हम टोमेटोज की शेल्फ लाइफ बढ़ा सके, ये साइलेंसिंग भी किसने करी, जल्दी बता दो, ये साइलेंसिंग भी किसने, किसके थ्रू हुई, ये हुई आरएनए इंटरफेरेंस के थ्रू। तो क्या हुआ, यहां पर एक जीन था जो क्या कर रहा था, जो पॉली गैलेक्टो पॉली गैलेक्टो यूरेनेज एंजाइम बना रहा था, ये एंजाइम सॉफ्टनिंग कर रहा था, ठीक है, सॉफ्टनिंग ऑफ टोमेटो कर रहा था, जिसके वजह से क्या हो रहा था, शेल्फ लाइफ डिक्रीज हो जा रही थी, शेल्फ लाइफ कम हो जा रही थी। अब इस शेल्फ लाइफ को इंक्रीज करने के लिए हमें हमने क्या यूज करा, हमने यूज करा आरएनए इंटरफेरेंस, और हमने इस जीन के एमआरएनए को क्या कर दिया है, साइलेंस कर दिया, ठीक है, किस जीन के, इस जीन के, ठीक है, क्लियर है। तो यहां पर हम लोगों ने फ्लेवर सेवर टोमेटो में भी क्या यूज किया, हम लोगों ने यूज किया आपका, अ, आरएनए इंटरफेरेंस, यानी कि जीन साइलेंसिंग, जीन सब्ट्रैक्शन हम लोग कह सकते हैं, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है बच्चों, जल्दी बता दो, क्लियर है, हाँ क्लियर है, बताओ बताओ, क्लियर है। तो यहां पर आपका क्या खत्म होता है, यहां पर आपका एप्लीकेशंस इन एग्रीकल्चर खत्म होता है। हमने यहां पर स्पेसिफिकली ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में याद रखना है, ठीक है। हमारा गोल्डन राइस, हेरोडिन, हेरोडिन के बाद आपका हो गया बीटी टॉक्सिन, जिससे बहुत बार क्वेश्चन आता है और पूछा जाता है, तो ये तो बिल्कुल स्किप नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट हो गया आपका आरएनए इंटरफेरेंस, मिलॉइडी गायने वाला आप याद रखो, और फ्लेवर सेवर आप अलग से याद रख सकते हो एज एन एग्जाम्पल कि आरएनए इंटरफेरेंस से और क्या हो रहा है, ठीक है, क्लियर है। तो ये चीजें हमने कहाँ पढ़ी, ये हमने पढ़ी आपके एप्लीकेशंस में। कहाँ पढ़ी हमने, एप्लीकेशंस में पढ़ी, किसकी, एग्रीकल्चर की, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं applications in medicine, applications in medicine, ठीक है। देखो अब जब हम लोग मेडिसिन्स में एप्लीकेशन याद करते हैं, मेडिसिन्स में जब हम लोग एप्लीकेशंस की याद करते हैं, तो हम लोग बेसिकली बात कर रहे हैं किसकी, रिकॉम्बिनेंट थेरापेटिक्स की। अब थेरापेटिक्स की अगर हम लोग बात करें तो there are 30 therapeutics, और इंडिया में इस समय कितनी यूज हो रही है, 12 यूज हो रही हैं, ठीक है, 12 मार्केट हो रही हैं इंडिया में, 12 यूज हो रही हैं इंडिया में। इसमें क्या क्या आ जाता है, स्ट्रेप्टोकाइनेज आ जाता है, ठीक है, इंसुलिन आ जाता है, ठीक है, आपका हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन आ जाती है, एरिथ्रोपोइटिन आ, आ जाता है, ठीक है, इसके अलावा आपका ग्रेन्युलोसाइट कॉलोनी स्टिमुलेटिंग फैक्टर आ सकता है, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन, ये सारी चीजें क्या हो रही हैं हमारे इंडिया में चल रहा है इन सब का काम, ठीक है। टोटल कितनी है, टोटल कितनी है, 30 है। यूज इंडिया में कितनी हो रही है, 12 हो रही है। ये नंबर भी आपको बड़े प्यार से याद रखना पड़ेगा, ये नंबर भी आपको क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। अब कहां कहां यूज हो रहा है, मेडिसिन का यूज की बात करें, मेडिसिन के यूज की बात करें तो बा-, बायोफार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में यूज हो रहा है। कहाँ यूज हो रहा है, बायोफार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में यूज हो रहा है, ठीक है। हमने पढ़ा था बायो रेमिडिएशन में यूज हो रहा है, बहुत सारी जगह आपका ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी या BIOTECHNOLOGY यूज होती है। पहला जो यूज हम लोग करने वाले हैं, पहला जो यूज हम लोग करने वाले हैं वो क्या करने वाले हैं, वो करने वाले हैं इंसुलिन का। किसका, इंसुलिन का।
ठीक है, इंसुलिन हार्मोन जो है वो आपका पैनक्रिया सिक्रीट करता है। ये हार्मोन क्या चाहता है? ये हार्मोन चाहता है कि ग्लूकोज का लेवल ब्लड में बढ़े ना, है ना। ये ग्लूकोज के लेवल को ब्लड में नहीं बढ़ने देता है। कौन? आपका इंसुलिन। कौन से सेल सिक्रीट करते हैं पैनक्रिया के? बीटा सेल सिक्रीट करते हैं आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस के, ठीक है। तो अगर इंसुलिन की कमी होगी यानी कि ग्लूकोज का लेवल बढ़ेगा, है ना। इंसुलिन नहीं होगा तो ग्लूकोज तो बिल्कुल खुले सांड की तरह घूमेगा, है ना, बिल्कुल छूटा छूटा हुआ सांड, है ना, कि कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, तो उसकी तरह घूमेगा। तो अगर इंसुलिन हो कम होता है, अगर इसकी डेफिशिएंसी होती है, तो क्या कॉज होता है? क्या कॉज होता है? डायबिटीज मेलिटस कॉज होती है। क्या कॉज होती है? डायबिटीज मेलिटस कॉज होती है अगर इंसुलिन की कमी होती है, ठीक है। अब पहले पहले क्या किया जाता था? पहले के टाइम पे इंसुलिन हम लोग कहां से लेते थे? पिग से लेते थे, स्लॉटर्ड पिग से लेते थे, स्लॉटर्ड कैटल से लेते थे। उनके पैनक्रियाज से हम लोग क्या करवाते थे? उनके पैनक्रियाज से हम लोग क्या निकलवाते थे? इंसुलिन लेते थे। लेकिन ये जो इंसुलिन हम लोग किसी और एनिमल से ले रहे हैं और अपनी बॉडी में डलवा रहे हैं, है ना, ये इंसुलिन जो हम लोग किसी और एनिमल से ले रहे हैं और अपनी बॉडी में डलवा रहे हैं, तो आप लोग को पता है हमारी बॉडी को बाहर की चीजें पसंद नहीं है, उसको सिर्फ अपनी चीजें पसंद है, ठीक है। तो अपनी चीजें पसंद होने के वजह से ये इंसुलिन कभी-कभी किसी पेशेंट के बारे, किसी पेशेंट की बॉडी में जाके उल्टा ही रिएक्शन कर दे रहा था। हमारी बॉडी एक्सेप्ट ही नहीं कर रही थी कि हमें बाहर का चाहिए। इस वजह से इस प्रॉब्लम को देखते हुए हमने सोचा कि यार अब हमें एक अपना खुद का आ, क्या चाहिए, हमें ढंग से इंसुलिन, अपने खुद से इंसुलिन बनाना पड़ेगा जो हमारी बॉडी बड़े प्यार से एक्सेप्ट कर ले, ठीक है। क्या कर ले? एक्सेप्ट कर ले, ठीक है, ठीक है। अब ये इंसुलिन, सबसे बड़ी बात है इसकी, इसको ना हम लोग ओरली नहीं ले सकते, है ना, हम लोग इसको पी नहीं सकते, क्योंकि अगर हमने इसको ओरली लिया, हमने इसको इंसुलिन, अरे इंसुलिन पी लिया, ऐसे अगर हमने किया तो हमारा पूरा एलिमेंट्री कैनाल डिग्रेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पूरा एलिमेंट्री कैनाल डिग्रेड हो जाता, ठीक है। अगर हम लोग इसको क्या लेते, अगर हम लोग इसको ओरली एडमिनिस्टर करते, ठीक है, ठीक है। अब अब देखो, अब हमने क्या करा, अब हमारे पास प्रॉब्लम ये थी कि हमें क्या बनानी थी, हमें बनानी थी इंसुलिन, ठीक है। अब आपको पता है कि हमारे अंदर जो इंसुलिन जब इनएक्टिव होती है तो वो उसके पास तीन चेन्स प्रेजेंट होती है, तीन चेन्स होती है ए, बी और सी, जबकि मैच्योर इंसुलिन में सिर्फ दो चेन होती है जो कि है ए और बी पेप्टाइड वाली चेन होती है। तो यही प्रॉब्लम थी कि इन दो मैच्योर इंसुलिन बनाना, इन दो चेन्स को आपस में जोड़ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी, ठीक है। क्या हो रही थी? सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है, तो इसके लिए हमने क्या करा, इसके लिए हमने क्या करा कि हम लोगों ने आ, सबसे पहले तो हम लोग बात कर लेते हैं क्या कि हमारा प्रो इंसुलिन, प्रो इंसुलिन के पास क्या है, ए चेन है और बी चेन है और सी चेन है, ठीक है। जबकि हमारा जो इंसुलिन है, जो हमारा मैच्योर इंसुलिन है, उसके पास ए चेन है और बी चेन है, ठीक है, और ये दोनों आपस में कनेक्टेड है वाया डाइसल्फाइड बॉन्ड्स, ठीक है, वाया डाइसल्फाइड बॉन्ड्स, ठीक है। डाइसल्फाइड बॉन्ड के हेल्प से ये दोनों आपस में क्या होती हैं, कनेक्टेड होती हैं, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये इंसुलिन बनाने वाली प्रोटीन, ये जो प्रोटीन है इंसुलिन बनाने वाली जीन कहां से मिलेगी, ये मिलेगी हमें क्रोमोसोम 11 से। कहां से मिलेगी, क्रोमोसोम नंबर, क्रोमोसोम नंबर 11 से। अब यार हमें जीन भी मिल गई, ठीक है, जीन भी मिल गई, लेकिन इस जीन के पास तो सी पेप्टाइड भी है, इस जीन के पास तो सी पेप्टाइड भी है। तो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम था वो था कि आपका मैच्योर इंसुलिन बनाना, क्योंकि हमें जो जीन मिल रही थी, हमें जो जीन मिल रही थी उसमें हमारा सी पेप्टाइड दहेज में आ रहा था, है ना, साथ आ रहा था, ये तो दीदी के साथ ही चलेगा, ये कहीं अलग नहीं जाएगा, ठीक है। तो अब मेन प्रॉब्लम थी कि हमें इन दोनों को, इन दोनों चेन्स को जोड़ना था और इसको हटाना था। तो ये कैसे, कैसे पॉसिबल हुआ, तो इन 1983 एली लिली ने दो डीएनए पॉलीमर्स बनाए, दो डीएनए सीक्वेंसेस बनाए। कब, इन 1983 किसने, एली लिली ने, ये नाम याद रखना है, टू डीएनए सीक्वेंसेस बनाए। क्या बनाए, दो डीएनए सीक्वेंसेस बनाए। अब ये दो डीएनए सीक्वेंसेस, एक से आपका क्या बना, एक आपका ए था और एक आपका बी था, है ना। ए चेन और बी चेन को बनाने के लिए दो डीएनए सीक्वेंसेस बनाए, एक ए और एक बी। इनको लिंक किया गया विद लैक जीन। इनको किससे लिंक किया गया, with the help of lac gene, ठीक है। किससे लिंक किया गया, लैक जीन की मदद से लिंक किया गया, ठीक है। अब इसको कहां इंट्रोड्यूस कर दिया गया, पीबीआर 322 में। पीबीआर 322 जो कि एक वेक्टर है, इसको कहाँ इंट्रोड्यूस कर दिया गया? पीबीआर 322 में इंट्रोड्यूस कर दिया गया। अब जैसे ही पीबीआर में इंट्रोड्यूस करा, अब इसको क्या करेंगे? ट्रांसफॉर्म करेंगे। ट्रांसफॉर्म कहाँ किया? ई कोलाई के अंदर हमने इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया। कहाँ ट्रांसफॉर्म कर दिया? ई कोलाई के अंदर, इश्केरिया कोलाई के अंदर हमने इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया। अब, अब ब्लू वाइट स्क्रीनिंग के हेल्प से, ब्लू वाइट स्क्रीनिंग के हेल्प से हमें पता लगा कि अपना ट्रांसफॉर्मेंट और अपना रिकॉम्बिनेंट कौन सा था। हमें क्या पता चला कि हमारा रिकॉम्बिनेंट कौन सा था, ठीक है। अब यहां पर हमें दिखा, जब हमें प्रोडक्ट मिलने लगा तो हमें दिखा कि ए चेन और बी चेन सेपरेटली प्रोड्यूस हो रही थी। हमने क्या करा, हमने देखा कि ए चेन जो हमारा मेन प्रॉब्लम थी ना कि यार ए चेन और बी चेन को कैसे करा जाए, कैसे इकट्ठा किया जाए, सी को अलग कैसे इकट्ठा किया जाए, तो तब हमें पता लगा कि हमने एक अलग-अलग दो सीक्वेंसेस बनाए, दोनों को लैक्जेड जीन से जोड़ दिया, पीबीआर 322 में डाला, पीबीआर 322 को ई कोलाई में डाला। ई कोलाई के अंदर जब हम लोगों ने देखा, जब ये ग्रो कर रहा था तो हमने देखा कि ए चेन अलग प्रोड्यूस हो रहा था, बी चेन अलग प्रोड्यूस हो रहा था। अब जब ये दोनों अलग-अलग प्रोड्यूस हो रहे थे, फिर हमने क्या करा, इनको एक्सट्रैक्ट करा और इनको कंबाइन कर दिया। क्या करा, एक्सट्रैक्ट करा और इनको कंबाइन कर दिया, कंबाइंड विद डाइसल्फाइड बॉन्ड्स, ठीक है। और इस तरह से हमें क्या मिल गया, ह्यूमन इंसुलिन मिल गया। क्या मिल गया, इस तरह से हमें ह्यूमन इंसुलिन मिल गया, ठीक है। प्रॉब्लम ही ये थी कि ह्यूमन मैच्योर इंसुलिन नहीं बन पा रहा था, क्योंकि जो जीन एक्सट्रैक्ट कर रहे थे उससे तो हमारा सी चेन आ रहा था। तो इसको हटाने के लिए ये सबसे मेजर ब्रेक थ्रू था कि यार अब हम लोग ह्यूमन इंसुलिन बना सकते थे जो अब हमारी बॉडी एक्सेप्ट कर लेगी। क्या कर लेगी, हमारी बॉडी एक्सेप्ट कर लेगी, ठीक है। एक तो एप्लीकेशन इस किसकी थी, मेडिसिन की ये थी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यार देखो ऐसे बनता है हमारा, ये, ये होता है प्रो इंसुलिन, हमारी ए चेन, हाँ, बी चेन, सी चेन होती है हमारी, ठीक है। फिर आपका A peptide, B peptide, C peptide को हम लोग अलग कर देते हैं, इन दोनों को डाइसल्फाइड बॉन्ड से जोड़ दिया जाता है। तो इसको क्या किया कहा जाता है, इसको हम लोग कहते हैं आपका मैच्योर इंसुलिन। क्या बोलते हैं इसे, मैच्योर इंसुलिन बोला जाता है, ठीक है। एक तो ये था, है ना, एक मेडिसिन वाला ये था। दूसरा हम लोग किसका पढ़ते हैं, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन का। सेकंड हम लोग किसका पढ़ते हैं, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन का। अब यार आप लोगों को पता है कि अगर ग्रोथ हार्मोन ज्यादा है, है ना, बहुत ज्यादा है अगर ग्रोथ हार्मोन तो जाइजेंटिज्म हो जाएगा, अगर बहुत कम है तो ड्वार्फिज्म हो जाएगा, ठीक है। तो यार यहां पर हम लोगों ने क्या किया, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन कौन सिक्रीट करता है, सबसे पहले तो ये बताओ, anterior lobe of pituitary secrete करता है, ठीक है। और ये क्या करता है, it is regulated by other hormone secreted by hypothalamus. ये एचजीएच हार्मोन है, उसको कौन रेगुलेट कर रहा है, हाइपोथैलेमस भैया रेगुलेट कर रहे हैं, किसको, आपके ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन को। तो आप क्या करते हैं, क्या करते हैं, अब मान लो अभी मैंने बताया कि इससे क्या होता है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, अगर ज्यादा है तो आपका जाइजेंटिज्म हो गया, कम है तो ड्वार्फिज्म हो गया, ठीक है। तो अब मान लो क्या हो गया है, अब मान लो इसकी क्या है, डेफिशिएंसी है, क्या है, यानी कि ड्वार्फिज्म का केस ले लेते हैं, <coughs> ठीक है। क्या है, डेफिशिएंसी है, ड्वार्फिज्म हो रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, एक तो इसको क्योर कर सकते हैं, दूसरा एचजीएच इंजरीज को हील करने में भी हेल्प करता है, ठीक है, इंजरीज को हील करने में भी हेल्प कर सकता है, ठीक है, क्लियर है। अब साथ के साथ एचजीएच को क्या कर सकते हैं, इसको हम लोग बायो इंजीनियर कर सकते हैं to improve commercial milk products. देखो मम्मी क्या बोलती है, मम्मी बोलती है दूध पिया करो हाइट बढ़ेगी, मम्मी बोलती है दूध पिया करो स्ट्रेंथ बढ़ेगी, है ना। तो हम लोगों ने इस एचजीएच का अमाउंट अच्छा करने के लिए मिल्क प्रोडक्ट्स में हम लोगों हम लोग बायो इंजीनियरिंग का यानी कि बायोटेक का यूज कर सकते हैं कि हम लोग सीधे मिल्क में ही बढ़ा देते हैं, बॉडी में फिर खुद चला जाएगा, ठीक है। तो क्या किया हमने, हमने क्या किया, हमने एचजीएच वाली क्या ली, जीन ली, हमने ग्रोथ हार्मोन की जीन ली, उस ग्रोथ हार्मोन की जीन को हमने प्लाज्मिड में डाला, प्लाज्मिड और जीन को हम लोगों ने, हमने क्या बना लिया, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड बना लिया। इस रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड को हमने कहां डाल दिया, होस्ट में डाल दिया, मल्टीपल कॉपीज बनाई, मल्टीपल कॉपीज से हमें हमारा प्रोडक्ट मिला which is HGH, ठीक है। और फिर हमने उसको कहां डाल दिया है, मिल्क के अंदर अपनी क्वांटिटी में डाल दिया ताकि मिल्क की भी रिचनेस बढ़ सके इन ड्वार्फिज्म, ठीक है, सॉरी एचजीएच की अमाउंट बढ़ सके, ठीक है। तो ये भी हो सकता है इन केस ऑफ मेडिसिन, ठीक है, क्लियर है। एक तो केस ये रहा बच्चों, है ना, एक केस तो ये रहा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हम लोग BIOTECHNOLOGY को यूज कर सकते हैं, BIOTECHNOLOGY को यूज कर सकते हैं एज जीन थेरेपी। कैसे यूज कर सकते हैं, एज जीन थेरेपी, ठीक है। जीन थेरेपी, थेरेपी पता है सबको, थेरेपी पता है, जल्दी बता दो, थेरेपी पता है सबको, थेरेपी पता है। थेरेपी क्या होती है? थेरेपी है बेसिकली कि आम, क्या कह सकते हैं कि यार किसी चीज को ठीक करना है ना। थेरेपी क्या है कि किसी चीज को हमें क्या करना है, ठीक करना है, ठीक है। तो बेसिकली ये जीन थेरेपी यानी कि जेनेटिक्स में कुछ चेंजेस करनी है जिससे हम लोग जीन्स को ठीक कर सके। तो ये उन डिजीजेस के लिए यूज होगी मेनली जिससे हम लोग इनहेरिटेड डिजीज को भी क्योर कर पाए। एम क्या था इसका? एम था टू क्योर इनहेरिटेड डिजीजेस, ठीक है। क्या था? टू क्योर इनहेरिटेड डिजीजेस को क्योर करना आ, इसका काम था। तो देखो इनहेरिटेड डिजीजेस यानी कि कोई जीन डिफेक्टिव था, है ना, कोई जीन डिफेक्टिव था, उसकी जगह हमने असली सही जीन डाल दिया, है ना। तो हम लोगों ने क्या किया, जीन थेरेपी में हमने डिफेक्टिव जीन की जगह हमने क्या कर दिया है, करेक्ट कॉपी ऑफ जीन डाल दिया है, ठीक है। डिफेक्टिव जीन की जगह, ठीक है, हमने क्या डाल दिया है, करेक्ट कॉपी ऑफ जीन डाल दिया है, ठीक है, करेक्ट कॉपी ऑफ जीन डाल दिया है। अब इसका सबसे बड़ा एग्जांपल जो आपकी एनसीईआरटी ने दे रखा है वो है एडीए। वो क्या है? एडीए। एडीए यानी कि एडिनोसाइन डीएमिनेज डेफिशिएंसी, ठीक है। ये कौन सी डेफिशिएंसी है? एडिनोसाइन डीएमिनेज, एडिनोसाइन डीएमिनेज डेफिशिएंसी, ठीक है। अब ये एडीए डिफिशिएंसी हो कैसे रही है, ठीक है। इस ये पहली ऐसी क्लिनिकल थेरेपी है, ये it is the first clinical therapy जो 1990 में एक चार साल की बच्ची को दी गई थी, ठीक है। ये पहली क्या है, फर्स्ट क्लिनिकल थेरेपी है जो कि 1990 में एक फोर ईयर ओल्ड गर्ल को दी गई थी। क्यों? क्योंकि उसमें एडिनोसाइन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी थी। अब एडिनोसाइन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी इसलिए थी क्योंकि क्योंकि उसमें जो एडिनोसाइन डीएमिनेज बनाने वाला जीन था वो डिफेक्टिव हो गया था। तो अब हमें क्या करना था, इसको करना था ट्रीट। हमने क्या करना था, इसको करना था ट्रीट, क्योंकि अगर एडीए नहीं होगा, अगर एडीए नहीं होगा तो लिम्फोसाइट प्रोलिफरेट नहीं करेंगी। अगर एडीए नहीं होगा तो लिम्फोसाइट ये क्या कराता है? लिम्फोसाइट का प्रोलिफरेशन कराता है। और अगर एडीए नहीं होगा तो लिम्फोसाइट नहीं बनेगी, लिम्फोसाइट नहीं बनेगी तो बॉडी की इम्यूनिटी बहुत ज्यादा क्या हो जाएगी? वीक हो जाएगी। क्या हो जाएगी? वीक हो जाएगी। अब इसको ठीक करने के लिए, इस डेफिशिएंसी को ठीक करने के लिए हमारे पास कुछ ऑप्शंस थे। हमारे पास क्या थे बच्चों? कुछ ऑप्शन थे। पहला क्या था? पहला था बोन मैरो ट्रांसप्लांट और दूसरा था एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी। क्या था? बोन मैरो ट्रांसप्लांट और दूसरा था एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी। यार ये दोनों क्योरिंग तो थे, लेकिन प्रॉपरली ये इसको क्योर नहीं कर सकते थे, है ना। ये कंप्लीटली क्योरेबल नहीं थे, है ना। ये दोनों नॉट क्योरेबल कंप्लीटली, ठीक है, नॉट क्योरेबल कंप्लीटली, ये अच्छे से क्योर नहीं हो सकते थे, they are not curable completely. अब जब ये, जब ये क्या होता है, जब ये क्योरेबल ही नहीं है, क्योरेबल ही नहीं है, तो इसको असल में क्योरेबल कैसे बनाया जाए, कैसे बना सकते हैं? और ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी और बोन मैरो ट्रांसप्लांट क्योरेबल है, क्या वो पूरी तरह से क्योरेबल है, ये पूछा जाता है। तो अब आप बताओ कि अगर ये दोनों क्योरेबल नहीं है, जल्दी कमेंट बॉक्स में बताना है आप लोगों को कि अगर ये दोनों क्योरेबल नहीं है तो क्योरेबल है क्या, जल्दी बताओ। परमानेंट क्योर क्या है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बताओ है, बताओ। ये क्योरेबल तब है जब हम लोग इसे एम्ब्रियो स्टेज पर ही ठीक कर सके, ठीक है। जीन थेरेपी में हम लोग क्या करेंगे यार, जीन थेरेपी में हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, हम लोग आपके लिम्फोसाइट लेते हैं ब्लड से, हम लोग आपके लिम्फोसाइट लेते हैं ब्लड से और उसको कल्चर में ग्रो किया जाता है, उन लिम्फोसाइट को कल्चर में ग्रो, ग्रो किया जाता है और वहां पर एडीए का कॉपी डीएनए डाला जाता है। जब वो कॉपी डीएनए डालेंगे, किसमें इंट्रोड्यूस करेंगे, किसमें, लिम्फोसाइट में। अब जब वो ग्रो करेगा, है ना, लिम्फोसाइट लिए, लिम्फोसाइट में कॉपी डीएनए ऑफ एडीए डाल दिया, अब वो ग्रो करेगा। जब वो ग्रो करेगा तो उसको वापस आपकी बॉडी में डाल दिया जाएगा, लेकिन ये बहुत टाइम तक नहीं रहेगा, है ना। आपको ये बार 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 कराना पड़ेगा, थेरेपी आपको इसमें बार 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 करानी पड़ेगी क्योंकि परमानेंट क्योर नहीं है। अब जब परमानेंट क्योर नहीं है, परमानेंट क्योर कब होगा?
जब एक आपके एम्ब्रियो वाली स्टेज पे ये आपके मैरो सेल में, बोन मैरो सेल्स में इंट्रोड्यूस करा दिया जाएगा। एम्ब्रियो वाली स्टेज पे ही अगर पता लग जाए कि इस बच्चे में एडीए की डेफिशिएंसी है और उधर ही उस समय इसको क्योर किया जाए तो ये मे बी परमानेंट क्योर बन सकता है। वरना जीन थेरेपी जो मैंने अभी बताई कि हमने क्या लिया, हमने लिम्फोसाइट्स लिए और उसमें इंट्रोड्यूस करा दिया आपका रेट्रोवायरस के हेल्प से, है ना, कॉपी डीएनए ऑफ एडीए, और फिर उसको बैक टू बॉडी कल्चर करा के डाल दिया, तो कुछ टाइम तक तो काम चल जाएगा, लेकिन हमेशा के लिए काम नहीं चलेगा। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। नेक्स्ट पोर्शन आता है, है ना, नेक्स्ट पोर्शन आता है आपका मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस का। क्या आता है आपका? मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस का आता है। ठीक है, नेक्स्ट चीज जहां पर यूज होता है ये बायोटेक, वो होता है आपका मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। ठीक है, किसमें यूज होता है? मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में यूज होता है। ठीक है, अब यार देखो, देखो बहुत नॉर्मल सी बात है, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस यानी कि हम, हमें मान लो कोई वायरस आके इन्फेक्ट कर दिया गया है, हमें तुरंत नहीं पता चलता कि यार ये वायरस आया था हमें इन्फेक्ट करके चला गया। हमें कब पता चलता है? जब सिम्टम्स आ जाए, है ना। अब कुछ कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिसमें सिम्टम्स बहुत लेट आते हैं, पाँच साल बाद, छह साल बाद, है ना। तो उन बीमारियों में वो सिम्टम्स तब दिखते हैं जब वो हमें ऑलरेडी पूरा खत्म कर चुकी होती है, है ना। जब वो हमें ऑलरेडी पूरा खत्म कर चुकी होती है उस टाइम पे ये सिम्टम्स हमें दिखते हैं। तो ये वही बात होगी कि अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत, है ना, कि अब तो जब सारा खेत चिड़िया चुग गई तो अब पछता के क्या हुआ, है ना। तो यार यहां पर भी ये है कि जब सब कुछ हो गया है, सब कुछ जितना खराब हो सकता था उतना खराब हो गया है, और तब हमें पता लग रहा है कि यार ये हुआ था। ठीक है, तो यार इस समय पे, इस समय पे ऐसा लगेगा ना तुम लोगों को कि यार काश पहले पता लग जाता। तो कुछ ट्रेडिशनल मेथड्स होते हैं मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के, कुछ आपके न्यू मेथड्स हैं। ट्रेडिशनल मेथड्स में आ जाता है आपका serum analysis, urine analysis, analysis, blood test, ये सब किस में आ जाता है आपका, ये सब आ जाता है ट्रेडिशनल मेथड्स में, और ये पूछा गया है इसलिए बता रही हूँ। वहीं पर आपके मॉडर्न मेथड में आ जाता है आरडीएनए टेक्नोलॉजी, पीसीआर, आपका एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे, ये सारा कहाँ आ जाता है, ये आ जाता है आपका मॉडर्न टेक्निक्स में। और ये मॉडर्न टेक्निक्स जो मैंने नाम लिया आपका आरडीएनए टेक्नोलॉजी, पीसीआर, एलाइसा, ये जो मॉडर्न टेक्निक्स हैं, ये मॉडर्न टेक्निक्स हम लोग यूज करते हैं ताकि हमें अर्ली डायग्नोसिस हो जाए, हमें जल्दी पता चल जाए कि यार ये हमें डिजीज हो रही है और इसे अब हमें क्योर करना है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हमें यहाँ पर क्या क्या पढ़ना है, हमें यहाँ पर पढ़ना है किसके बारे में, एक है आपका, एक है आपका एलाइसा, ठीक है, दूसरा है आपका पीसीआर जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। थर्ड क्या है आपका, थर्ड क्या है आपका, थर्ड क्या बोला मैंने, थर्ड है आपका आप मान लो ऑटो रेडियोग्राफी। ये सारे कहाँ जाते हैं, ये सारे आ जाते हैं आपके मॉडर्न टेक्निक्स में। किसमें आ जाते हैं, मॉडर्न टेक्निक्स में, ठीक है। एलाइसा किस पे डिपेंडेंट होता है, ELISA is dependent on principle की अगर मैं बात करूं तो प्रिंसिपल क्या है आपकी, एंटीजन एंटीबॉडी इंटरैक्शन। क्या है इसका प्रिंसिपल, एंटीजन एंटीबॉडी इंटरैक्शन, ठीक है। कौन सी बीमारी के लिए हम लोग इसको मेजरली यूज करते हैं, इससे हमें एड्स का पता लग सकता है, वो भी बहुत अर्ली स्टेज पे हमें इसका एड्स का पता लग सकता है, ठीक है। मतलब हमें पता लग जाएगा एंटीजन और एंटीबॉडी की इंटरेक्शन से कि अगर, अगर हमारी बॉडी में कुछ नया आया है तो हमारी एंटीबॉडीज बन रही हैं और उसको इंटरैक्ट हो रहा है, कुछ ना कुछ तो एंटीबॉडीज के खिलाफ कर रही होगी, तो उससे हमें पता लग जाएगा कि यार यहाँ तो गड़बड़ हो रही है, है ना। तो उससे हमें क्या पता चल जाएगा कि कौन सा वायरस है, कौन सा बैक्टीरिया है, कौन सा क्या, कौन सा सेल है जिससे हमारी एंटीबॉडीज लड़ रही हैं, तो उससे हमें एलाइसा का पता चल जाएगा। वहीं जब हम लोग पीसीआर की बात करते हैं तो ये आपका क्या डिटेक्ट कर सकता है, एचआईवी डिटेक्ट कर सकता है। क्या डिटेक्ट कर सकता है, एचआईवी डिटेक्ट कर सकता है, ठीक है, क्लियर है। इसके साथ साथ जेनेटिक डिसऑर्डर्स डिटेक्ट कर सकता है, कहीं कोई म्यूटेशन हुई है या नहीं हुई है वो भी डिटेक्ट कर सकता है। ये सारी चीजें कौन डिटेक्ट कर सकता है, आपका पीसीआर डिटेक्ट कर सकता है। वहीं पर जब हम लोग ऑटो रेडियोग्राफी की बात करते हैं तो यहां पर हम लोग क्या यूज करते हैं, यहां पर हम लोग यूज करते हैं प्रोब का। प्रोब क्या होता है, प्रोब होता है बच्चों जब हम लोग किसी डीएनए फ्रेगमेंट के साथ एक रेडियो एक्टिव मटेरियल जोड़ दे, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जोड़ दे, तो हम लोग उसको बोलते हैं प्रोब। क्या बोलते हैं, प्रोब बोलते हैं, ठीक है। यहां पर हम लोग रेडियो एक्टिव आइसोटोप की मदद से क्या डिटेक्ट करते हैं, हम लोग डिटेक्ट करते हैं कि कहीं कोई डिजीज तो नहीं है। क्या नहीं है, कहीं कोई डिजीज तो नहीं है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। तो ये तीन तरह की मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक टेक्निक्स हैं जो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, यूज करते हैं, ठीक है। और मोस्टली कौन सा यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं P thirty two radioactive material हम लोग बेसिकली कौन सा यूज करते हैं, पी थर्टी टू यूज किया जाता है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। नेक्स्ट आ जाता है हमारा इस चैप्टर में ट्रांसजेनिक एनिमल्स। क्या आ जाता है? ट्रांसजेनिक एनिमल्स आ जाता है, ठीक है। ट्रांसजेनिक एनिमल्स का मतलब क्या है? ये वो एनिमल्स है जिसके, जिसके डीएनए को क्या करा गया है, मैनिपुलेट किया गया है, यानी कि उसमें कुछ एक्स्ट्रा जीन डाल दी गई है जो कि एक्सप्रेस कर दी गई। फॉर एग्जाम्पल आपका हो गया रैट, आपके rabbits, pigs, sheep, cow, monkey, fish. और 95% ऑफ ट्रांसजेनिक एनिमल्स कौन है? बेचारे माइस। सबसे ज्यादा जो इस आ, क्या कहते हैं, सबसे ज्यादा तो ज्यादा जिसके साथ बुरा होता है वो है माइस। हर एक्सपेरिमेंट में इन्हें यूज किया जाता है। पहला ट्रांसजेनिक शीप थी जिसने प्रोड्यूस करा था अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन वॉज ट्रेसी। कौन था? First transgenic sheep to produce alpha one antitrypsin was Tracy. कभी कभी यहां पर शीप की जगह कौन लिख दिया जाएगा? काउ लिख दिया जाएगा। तो वहां आपको ध्यान देना है कि किसकी बात हो रही है, ठीक है, क्लियर है। अब यहां पर डॉली, पॉली और मॉली। देखो डॉली वो शीप थी जिसको सबसे पहले कोड क्लोन किया गया था, लेकिन उसमें किसी भी तरह की मॉडिफिकेशन नहीं थी। लेकिन पॉली और मॉली में ये क्या थी, ये दो यूज थी जिनको सबसे पहले क्या किया गया था, सक्सेसफुली क्लोन भी किया गया था। और क्लोन करने के साथ साथ क्या किया गया था, इनमें कुछ मॉडिफिकेशन भी डाली गई थी, ठीक है। कहाँ क्या करी थी, इसमें कुछ मॉडिफिकेशन भी डाली गई थी, यानी कि इनको ट्रांसजेनिक बनाया गया था। और ये कहाँ हुआ था, ये क्लोन हुआ था आपका रोजलिन इंस्टीट्यूट स्कॉटलैंड में। कहाँ हुआ था? रोजलिन इंस्टीट्यूट स्कॉटलैंड में, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है। अब, अब जो हमारा ट्रांसजेनिक एनिमल्स हैं वो क्यों बनाए जाते हैं? सबसे पहले तो नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट के लिए। रुक जाओ, दूसरा कलर लेने दो, ठीक है। ट्रांसजेनिक एनिमल्स जो होते हैं ये स्पेसिफिकली डिजाइन होते हैं टू अलाउ स्टडी, कि हमारी नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट की स्टडी को हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। स्टडी कैसे कैसे हो रही है, कैसे कैसे हमारे जीन्स वर्क हो रहे हैं, कैसे कैसे हमारे जीन्स रेगुलेट कर रहे हैं कैरेक्टर्स को, इन सब की यूज से आपके ट्रांसजेनिक एनिमल इन सबको, इन सब की चीजों में क्या कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं कि अगर कोई खराबी है तो हम लोग उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब हेल्प कर सकते हैं आपके ट्रांसजेनिक एनिमल्स। दूसरा, किसी भी डिजीज का पूरा पैटर्न नोटिस करने के लिए ट्रांसजेनिक एनिमल्स बहुत अच्छे से यूटिलाइज हो सकते हैं। नेक्स्ट है बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स, ठीक है, कुछ नया बनाने के लिए, कुछ नया बनाने के लिए ये यूज हो सकते हैं, ठीक है। फिर वैक्सीन सेफ्टी के लिए, केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग के लिए ये सारी चीजें क्या हो सकती है, यूज हो सकती है। क्या हो सकती है, यूज हो सकती है, ठीक है, क्लियर है।
क्लियर है? फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपकी एक 1997 में एक ट्रांसजेनिक काउ थी जो प्रोड्यूस करती थी प्रोटीन एनरिच्ड मिल्क, 12.54 ग्राम पर लीटर प्रोटीन देती थी। कौन सी काउ है? कौन सी काउ है? ये है आपकी काउ रोजी, जो आपकी अल्फा लैक्टलब्यूमिन रिच मिल्क क्या करती थी, प्रोड्यूस करती थी। ठीक है, तो इसको ये सारी चीजें कहाँ मिल जाती हैं हमें? ट्रांसजेनिक एनिमल्स में मिल जाती हैं। कहाँ मिल जाती है? ट्रांसजेनिक एनिमल्स में मिल जाती है। अब आ जाता है, अब आ जाता है इस चैप्टर का आखिरी पोर्शन जो कि है एथिकल इश्यूज। क्या है एथिकल इश्यूज? एथिकल इश्यूज में हमें क्या पढ़ना है? बायोएथिक्स के बारे में, ठीक है, पेटेंट्स के बारे में, बायोपायरेसी के बारे में और कुछ कंट्रोवर्सीज के बारे में। ठीक है, अब यार देखो, देखो क्या है बायोएथिक्स, क्या है एथिक्स, क्या होते हैं? हम लोग हर सोसाइटी में कुछ रूल्स होते हैं, कुछ रेगुलेशंस होती हैं, ठीक है, जिनको फॉलो करना जरूरी है। ऐसे ही in the world of biotechnology या लिविंग वर्ल्ड में भी ऐसे कुछ रूल्स हैं और कुछ आ, क्या कह सकते हैं, आ, कुछ बाउंड्रीज है जो हमें क्रॉस नहीं करनी चाहिए। ठीक है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बायोएथिक्स बोलते हैं। They are the set of standards that may be used to regulate our activities in relation to the biological worlds. ठीक है, क्लियर है। अब ये, ये बायोएथिक्स कौन डिसाइड कर रहा है? जीईएसी डिसाइड कर रहा है। कौन डिसाइड कर रहा है? जीईएसी। ये फुल फॉर्म याद रहनी चाहिए, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। ठीक है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी क्या क्या कर रही है? ये कोई नया जीएम रिसर्च हो रही है तो उसको वैलिडेट करने का काम इसका है। ठीक है, उसको उस जीएम रिसर्च से कितनी सेफ्टी है कितनी सेफ्टी नहीं है उसका भी ध्यान रखने का काम किसका है? इसी जीईएसी का है। ठीक है, अब आ जाते हैं पेटेंट्स पे। पेटेंट्स बेसिकली क्या है कि तुमने कुछ बिल्कुल नया इनोवेटिव सा बना दिया है ना, तो तुम चाहोगे कि यार ये अब मेरे लिए, मेरे अलावा कोई और यूज ना कर पाए, और अगर कोई यूज कर रहा है तो उसका कंपनसेशन मुझे मिले, मुझे फायदा मिले, है ना। तो उसको हम लोग कहते हैं पेटेंट्स। क्या बोलते हैं? पेटेंट्स। की अब हमने पेटेंट करा लिया कि यार ये प्रोडक्ट मैंने बनाया था, ये प्रोडक्ट बनाने का प्रोसेस मेरा है, तुम अगर ऐसा कोई प्रोडक्ट बना रहे हो और प्रोसेस मेरा चेप रहे हो तो तुम गलत हो। ठीक है, अब कोई भी पेटेंट बनाता है तो उसमें नोवेल्टी होनी चाहिए, यानी कि कुछ नया होना चाहिए, है ना, कुछ नया इनोवेशन होना चाहिए, नॉन ऑब्वियसनेस होनी चाहिए, ठीक है, नॉन ऑब्वियसनेस होनी चाहिए, ठीक है, क्लियर है। अब लास्ट उसका कुछ यूज होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि तुमने कुछ नया बनाया और वो सिर्फ तुम्हारे लिए यूजफुल है, बाकी सबके लिए यूजफुल ही नहीं है, ठीक है, तो उस, वो हम लोग पेटेंट में काउंट नहीं करते हैं। क्या करते हैं? वो हम लोग पेटेंट में काउंट नहीं करते हैं। पेटेंट कब ग्रांट किया जाता है? किसी इन्वेंशन पे ग्रांट किया जाता है, ठीक है, किसी प्रोडक्ट को के प्रोसेस, मैंने बताया ना कोई प्रोसेस है, मान लो कोई चॉकलेट बनाने का प्रोसेस है, वैसा ही सेम प्रोसेस दूसरी कंपनी बना के सेम चॉकलेट बना रही है, तो प्रोसेस जिसने बनाया था उसने पेटेंट कर रखा है, तो उस कंपनी को पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है इंप्रूवमेंट इन अर्लियर इन्वेंशंस, या फिर कोई कंसेप्ट या डिजाइन है जो आपने खुद इनोवेट करा है, खुद नया बनाया है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं पेटेंट्स, ठीक है। नेक्स्ट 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 है कुछ कंट्रोवर्सीज जो हम लोग पढ़ते हैं। पहली है बासमती राइस की, पहली है बासमती राइस की। तो बात कुछ ऐसी है जनाब कि nineteen ninety seven, nineteen ninety seven में, नाइनटीन नाइंटी सेवन में राइस टेक वॉन ने एक पेटेंट डाला कि बासमती राइस हमारा है, ऐसा बोला इन्होंने, बोला कि बासमती राइस हमारा है, ठीक है। लेकिन इनके ऊपर क्या लगा, इनको इनके ऊपर लगा एलिगेशंस ऑफ बायोपायरेसी। बायोपायरेसी पता है ना क्या होती है? बायोपायरेसी होती है बच्चों कि जब हम लोग किसी और का प्रोडक्ट चोरी करके अपना बनाने लगे तो वो आपका क्या है, illegal use of bio resource है, तो उसको हम लोग कहते हैं बायोपायरेसी, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ, एलिगेशन लगाया किस पर, बायोपायरेसी का लगाया गया कि ये जो आपका, ये जो बासमती वाला पेटेंट आपने लिया है वो थोड़ा गलत है। वो गलत कैसे है बच्चों कि यार ये इंडिया में तो बरसों से बन रहा था, है ना, ये इंडिया में तो बहुत पहले से उग रहा है, तो तुम इसका पेटेंट कैसे ले सकते हो भैया, तुम नहीं ले सकते इसका पेटेंट। जिसके वजह से इंडिया और यूएसए के बीच में कुछ आए थे तनाव, तनाव के वजह से इंडिया ने क्या करा था, थ्रेटन किया था कि वो इस चीज को डब्ल्यूटीओ तक लेके जाएंगे, और जिसके वजह से रेक टेक कंपनी ने डर के क्या कर दी थी, बहुत सारे क्लेम्स छोड़ दिए थे, बोला था कि नहीं भैया हमें नहीं चाहिए, रख लो रख लो तुम ही रख लो, ठीक है, क्योंकि यार बासमती हम लोग बहुत टाइम से कर रहे हैं, है ना। इन्होंने अपने आप, क्योंकि हमें नॉलेज नहीं है कि यार इसका भी पेटेंट, इसका पैसा मिल सकता है, पैसा यार मतलब हमें नहीं पता था, है ना, उन लोगों को पता था तो उन्होंने पेटेंट लगा दिया। इसी तरह से क्या हुआ टर्मरिक के साथ, टर्मरिक है ना, पेटेंट करा गया कि टर्मरिक को हम लोग एज मेडिसिन यूज कर सकते हैं। अब यार मेडिसिन यूज कर सकते हैं, ये तो हम लोग, अरे हमारी मम्मी बचपन से कर रही हैं, कुछ बुखार हो रहा है तो दूध में हल्दी लगा दी, चोट लग गई है तो उसके ऊपर हल्दी लगा दी, तो यार ये यूज पहले से हो रहा है, लेकिन पेटेंट लिया, ठीक है, पेटेंट लिया जिसको फिर चैलेंज किया किसने, डॉक्टर आर ए मशेलकर ने, ठीक है, और फिर पेटेंट रिवोक किया गया आफ्टर फोर मंथ्स। फोर मंथ्स बाद ये पेटेंट को रिवोक कर लिया गया था कि भैया तुम ही रखो, ये भी तुम ही रखो, ठीक है, ये भी तुम ही रखो। तीसरा था नीम।
तो हुआ क्या था, पेटेंट 1996 में ग्रांट किया गया था, किसको, डब्ल्यू आर ग्रेस को और उसके साथियों को, ठीक है, कि नीम को एज हम फंजिसाइडल यूज कर सकते हैं। बताओ बताओ, नीम तो हम लोग वैसे भी यूज कर रहे थे ना, है ना, नीम तो हम लोग वैसे भी यूज कर रहे थे, तो इसके खिलाफ अजय फाड़के और वंदना शिवा ने चैलेंज किया, ठीक है, और इनको दिखाया कि हमारी एंशिएंट टेक्स्ट पढ़ लो, हम लोग नीम का यूज बहुत पहले से करते आ रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज में फिर डिसाइड हुआ कि इस पेटेंट में जो इन्होंने डाला है इसमें कुछ नया ही नहीं है, तो बहुत पुराना है, तो नोवल्टी नहीं है, नोवल्टी नहीं है, तो ये आपका पेटेंट क्या करा गया, 2005 में इसको ओवरटर्न कर लिया गया, वापस कर दिया गया कि यार तुम ही रखो, सब तुम रखो, बस हमें पता नहीं है, <laughs> ठीक है, हमें पता नहीं है, और दूसरे इस चीज का फायदा उठाए जा रहे हैं, उठाए जा रहे हैं। और ठीक है, और बायोपायरेसी मैं आपको बता सक बता चुकी हूँ, ठीक है, कि जब कोई किसी का प्रोडक्ट बायो रिसोर्स इलीगल तरह से यूज कर लेता है तो हम लोग उसको कहते हैं बायोपायरेसी, ठीक है, बायोपायरेसी, ठीक है बच्चों, ठीक है। तो यहां पर आपका खत्म होता है क्या, यहां पर आपका खत्म होता है चैप्टर, है ना, यहां पर आपका खत्म होता है चैप्टर। अब आपको क्या करना है, देखो देखो मुझे पता है इस समय सारे मतलब डर लग रहा है तुम लोगों को, है ना, डर लग रहा है, I know डर लग रहा है, है ना। मैं थी जब उस टाइम पे, मैं तो बहुत ज़्यादा डर गई थी, है ना, मैं तो रो दी थी, है ना। तो रोना नहीं है, डर नहीं लगना। अब ये एक बात ये भी है कि जब हमें डर लगता है ना तो हमें पता है कि हमने मेहनत करी है, है ना, और अगर हम मेहनत कर रहे हैं तो हम लोग ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। तो डर लगना लाजमी है, डर लगना लाजमी है। और इस इस एक साल, है ना, इस एक साल तुमने इतनी सारी चीज़ें खोई हैं, खोई एज इन कि कहीं फंक्शन में नहीं गए, कहीं अपने दोस्तों से मिलने नहीं गए, है ना, कहीं घूमने नहीं गए, है ना। तो सपने हमने देखे हैं, सपने हमने देखे हैं और उनको पूरा करने के लिए हमने इतनी सारी चीज़ें कुर्बान करी हैं, ठीक है। तो इसी के लिए, इसी के लिए एक छोटी सी, एक छोटी सी प्यारी सी आपके लिए शायरी है, ठीक है, इसकी, इसी पे एक छोटी सी प्यारी सी आपके लिए शायरी है, ठीक है। क्या है, खूब चढ़ी सीढ़ी ख्वाबों की पर मैंने गिर के ही जाना ऊंचाई कितनी है। क्या है, खूब चढ़ी सीढ़ी ख्वाबों की मैंने गिरकर ही जाना ऊंचाई कितनी है, सपने देखे तो मालूम हुआ मुझको कि सपनों की भरपाई कितनी है, ठीक है। तो यार देखो, सपने देखोगे, उनको पूरा करने में लगोगे तो बहुत सारी चीजें छोड़नी पड़ेगी, है ना। अभी छोड़ रहे हो तुम पिछले एक साल से, है ना, अभी छोड़ रहे हो तुम पिछले एक साल से, तो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इस एक साल की बात है। उसके बाद खैर मैं ये नहीं बोल रही कि मेहनत नहीं करनी, मेहनत तब भी करनी है, इससे ज्यादा करनी है, लेकिन एक सीढ़ी चढ़ गए ना तो कम से कम अब पता है कि फ्यूचर में कुछ कर ही लोगे, है ना।
कर ही लोगे, ठीक है। तो आपको बस ध्यान रखना है कि ये आखिरी समय है, आखिरी समय है, आखिरी समय में आपको इतनी मेहनत कर देनी है ना मेरे बच्चों कि मतलब कि खुश हो जाओ तुम लोग, है ना, रिग्रेट ना रहे, है ना, रिग्रेट ना रहे। बस जिंदगी में सब कुछ हो, बस कभी किसी चीज का रिग्रेट नहीं रखना है, है ना, क्योंकि अगर रिग्रेट रखोगे ना तुम लोग तो सबसे खराब फीलिंग है वो रिग्रेट, है ना, कि यार मैं ये कर सकता था, मैंने ये कर नहीं पाया, तो वो नहीं करना है, ठीक है। तो तब तक के लिए अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे, है ना, नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे। बट डरना नहीं है, डरना बिल्कुल भी नहीं है, डर के आगे जीत है। माउंटेन ड्यू का ऐड पड़ा है ना, ठीक है, डर के आगे क्या है, जीत है। तो यार डरना नहीं है, बेखौफ रहना है, मेहनत करनी है, और मेहनत का फल जरूर देते हैं भगवान जी, ठीक है, जरूर देते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट आपका जो भी चैप्टर होगा वो हम लोग करेंगे, बेसिकली शायद ह्यूमन रिप्रोडक्शन है जो हम लोग करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आप अच्छे से पढ़ते रहो, चैप्टर हो गया है, पीवाईक्यूज आपकी ब्रह्मास्त्र में आपको मिल ही रहा है, ठीक है। और आपको R & R BATCH भी बताया जहां पर मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम लोग कराएंगे, तो यार वो प्लीज करना, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा और ऑल the best.